हम बोलते हैं genetics पढ़ते हैं, genetics से क्वेश्चन लगाते हैं, genetics चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है बोलते हैं ना, तो आप सोचते हो कि genetics चैप्टर तो एनसीईआरटी में ही नहीं है, तो किसकी बात कर रहे हैं हम? इस चैप्टर की बात कर रहे हैं, क्योंकि इस चैप्टर किसके अंडर आता है? genetics वाले साइंस के अंडर आता है। क्या आप अपने मम्मी पापा से डिट्टो एग्जैक्ट कॉपी हो? नहीं, आप मिलते जुलते हो, थोड़े फेशियल फीचर्स मिलते जुलते होंगे, हाइट वाला हो सकता है, कोई कहता है कि तुम अपने पापा पर चले गए हो, है ना, लेकिन हम एग्जैक्ट कॉपी नहीं होते अपने पेरेंट्स के, हम कुछ variation से उनसे थोड़े से अलग होते हैं। Hello students, welcome back to the amazing platform of NCERT Wallah and this is Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करेंगे बेटा नए चैप्टर का NCERT mind map series. Chapter का नाम है principles of inheritance and variation. बहुत बड़ा चैप्टर है ये, है ना, बट इतने बड़े से चैप्टर को हमें समराइज करना है विद इन वन आवर और it can be up to one and half hour, है ना। आपको पता है बेटा ये इतना बड़ा चैप्टर है, इसको एक घंटे में समराइज करना खुद में ही एक बहुत बड़ा टास्क है। तो जिन बच्चों को ये चैप्टर अपने उन्होंने आज तक पढ़ा ही नहीं है, इनके बारे में सुना ही नहीं है, इनके लेक्चर्स कभी देखे ही नहीं है, तो ये उन बच्चों के लिए लेक्चर नहीं है, उनको फिर डिटेल लेक्चर ही फॉलो करना चाहिए। इसी चैनल पर आपको बैचेस हैं, मेरा ही पढ़ाया हुआ लेक्चर्स है, आप उसको रेफर कर सकते हो। अगर आपको टेस्ट से पहले क्विक रिवीजन करना है, फटाफट उस कंसेप्ट को समराइज करना है कि होमोजाइगस का मतलब क्या होता है, गेमीट्स कैसे बनाते हैं, क्रॉस में रेशियो क्या था, क्विक रिवीजन के लिए अपने एनसीईआरटी की माइंड मैपिंग के लिए ये लेक्चर परफेक्ट है उन बच्चों के लिए, है ना। तो यस, स्टार्ट करते हैं आज का अपना इस लेक्चर का सबसे पहला टॉपिक। तो सबसे पहले मैं कैसे प्रेफर करती हूँ, जो बच्चे मुझसे पढ़े हुए होंगे, ठीक है, जैसे बच्चे कमेंट करते हैं तो मैं देखती हूँ कि ma'am I am from this batch, I am from this batch, thank you ma'am इतना रिवीजन कराने के लिए। तो उनको पता होगा मैम क्या करती हैं। मैम सबसे पहले बेसिक से स्टार्ट करती हैं। बेसिक का मतलब है मैम genetics के टर्मिनोलॉजी पढ़ाती हैं। तो सेम यहाँ पे भी आपको टर्मिनोलॉजीज की स्लाइड सबसे पहले मिलेगी। तो समझते हैं सारे genetics के टर्म्स को। तो सबसे पहले आप देखो आपको हेडिंग मिल रहा है genetics. Genetics क्या होती है बेटा? एक साइंस की ब्रांच है जो डील करती है inheritance and variation. इसीलिए बेटा ये जो इतना बड़ा चैप्टर है हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं with a single word genetics. इसीलिए बहुत बार हम बोलते हैं genetics पढ़ते हैं, genetics से क्वेश्चन लगाते हैं, genetics चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है बोलते हैं ना, तो आप सोचते हो कि genetics चैप्टर तो एनसीईआरटी में ही नहीं है, तो किसकी बात कर रहे हैं हम? इस चैप्टर की बात कर रहे हैं, क्योंकि इस चैप्टर किसके अंडर आता है? genetics वाले साइंस के अंडर आता है, ठीक है। अब इस चैप्टर में genetics तो हमने समझ लिया कि genetics है क्या, वो साइंस जो inheritance और variation के साथ डील करती है। बट इसमें आपको दो वर्ड मिल रहा है, एक मिल रहा है inheritance और एक मिल रहा है variation. तो इन दोनों वर्ड का क्या मतलब है वो भी पढ़ लेते हैं।
inheritance का मतलब होता है बेटा transfer of characters from parent to offspring या प्रोजनी कह सकते हो। प्रोजनी मतलब बच्चे, ऑफस्प्रिंग। जैसे बेटा आपके पास भी कुछ कैरेक्टर्स या ट्रेट्स आपके मम्मी पापा से मिलते होंगे, तो वो कैरेक्टर्स या ट्रेट्स मम्मी पापा ने आपको गिफ्ट के फॉर्म में दिया है, ये लो बेटा ये गिफ्ट ले लो, इस गिफ्ट में मेरा कैरेक्टर मिलेगा तुमको, है ना। जो आपको स्किन कलर मिल रहा है, जैसे आप लोग शायद देख पा रहे होगे क्योंकि मैंने माइक लगाया तो दिख नहीं रहा है, when I smile तो मेरे को डिम्पल पड़ते हैं, तो ये जो डिम्पल पड़ना है ड्यूरिंग स्माइल, वो जो गड्ढा बनता है ना, तुमने देखा होगा है ना, बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेसेस को या बहुत सारे घर में भी, जैसे हमारे यहाँ तो बेटा हम तीन भाई बहन हैं, तीनों को ही डिम्पल पड़ता है। तो ये जो डिम्पल पड़ना है during smile, that is also genetic. तो क्या मम्मी पापा ने मेरे मुझे डिम्पल गिफ्ट किया है, बर्थडे डे गिफ्ट है ये? नहीं, ये मुझे उनसे मिला है। That means I have this inherited trait from my parents, this is inheritance, है ना। कैसे मिला है? हम लोग किससे बनते हैं बेटा? आधा क्रोमोसोम हमें कहाँ से मिल रहा है? तेईस क्रोमोसोम स्पर्म, स्पर्म किससे? पापा से, और आधा क्रोमोसोम तेईस क्रोमोसोम मम्मी से थ्रू ओवा। तो हम उनके ही गैमीट से फ्यूजन होकर के बने हैं, और उस क्रोमोसोम में बेटा जीन्स होते हैं और जीन्स के पास वो कैरेक्टर्स होते हैं, और इसीलिए वो कैरेक्टर्स हमें मम्मी पापा के थ्रू हमें मिल जाते हैं। तो कैरेक्टर जो हमें मिलते हैं, कोई कहता है कि आपकी आवाज़ आपके पापा जैसी, कोई कहता है आपका स्किन कलर आपके पापा मम्मी जैसा है, कोई कहता है आपका आँख आपके पापा जैसा है, कुछ तो दादा दादी तक पहुंच जाते हैं। तो ये जो कैरेक्टर्स हमें अपने नेक्स्ट पिछले जनरेशन से मिल रहा है, इसी को inheritance कहते हैं। Now what is variation बेटा? अब आप देखो, क्या आप अपने मम्मी पापा से डिट्टो एग्जैक्ट कॉपी हो? नहीं, आप मिलते जुलते हो, थोड़े फेशियल फीचर्स मिलते जुलते होंगे, हाइट वाला हो सकता है, कोई कहता है कि तुम अपने पापा पर चले गए हो, है ना, लेकिन हम एग्जैक्ट कॉपी नहीं होते अपने पेरेंट्स के, हम कुछ variation से उनसे थोड़े से अलग होते हैं। तो डिग्री बाय विच हम उनसे जो थोड़े से अलग होते हैं उसको variation कहते हैं। ये variation भला आई क्यों बेटा? हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के प्रोडक्ट हैं, और जब जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चलती है, मेल हो चाहे फीमेल, स्पर्म बने चाहे ओवा बने, वो मियोसिस के थ्रू बनते हैं। और मियोसिस याद करो इलेवेंथ क्लास में पढ़ी होगी, जब जब मियोसिस होती है गैमीट बनाने के लिए तो क्रॉसिंग ओवर होता है। क्रॉसिंग ओवर मतलब रिकॉम्बिनेशन होता है, जिसकी वजह से हम अपने पेरेंट्स से थोड़े अलग आते हैं, ठीक है, पेरेंट्स से अलग आते हैं। तो हमने ये तीन हेडिंग्स पढ़ ली। उसके बाद हम बात करेंगे Not genetic, इसके बाद हम बात करेंगे जीन्स के बारे में, ठीक है। genetics हमने पढ़ लिया है, टाइपो एरर है। जीन्स क्या होता है? हमें जो कैरेक्टर्स अपने मम्मी पापा से मिल रहे हैं बेटा, वो किसके वजह से मिल रहे हैं? क्योंकि मम्मी पापा से हमारे में जीन्स का ट्रांसफर हो रहा है। वो जीन्स कैसे पहुंच रहे हैं? वाया गैमीट, है ना, क्योंकि गैमीट के अंदर क्रोमोसोम्स है और क्रोमोसोम पर लगा है जीन। तो वही जीन्स जो हमें पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में आ रहे हैं, बच्चों में आ रहे हैं, इसी की वजह से कैरेक्टर हमें मिल रहा है पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग। तो जीन है जिसकी वजह से inheritance होती है, इसीलिए जीन को कहते हैं यूनिट ऑफ inheritance. अगर आपसे पूछा जाए केमिकली वो है क्या, तो केमिकली डीएनए है। हर जीन बेटा, हमारे पास तीस हजार जीन है, हर जीन के पास कोई ना कोई इंफॉर्मेशन होती है किसी ना किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए। जैसे मेरे पास अगर ये डिम्पल पड़ रहा है, that means मेरे पास डिम्पल वाली जीन है और उस जीन का काम है मेरे को डिम्पल पड़वाना, है ना। अगर हमारा स्किन कलर है, कैसा भी स्किन कलर हो, मीडियम स्किन टोन हो, फेयर स्किन टोन हो, एक्सट्रीमली फेयर हो, एक्सट्रीमली डार्क हो, वो जो स्किन कलर है बेटा वो कैरेक्टर है। उस कैरेक्टर के लिए भी हमारे पास जीन है। हमारी आंखों का कलर कैसा है, आई कलर एक कैरेक्टर है, उसके लिए भी हमारे पास एक जीन है। हमारी हाइट कैसी आ रही है, उसके लिए भी हमारे पास जीन है। हर जीन के पास कोई ना कोई इंफॉर्मेशन है किस कैरेक्टर को वो कंट्रोल करने वाली है, ठीक है। हर एक जीन के दो मॉलिक्यूलर रूप हो सकते हैं, उसको हम अलील कहते हैं। बच्चों को जीन और अलील में फर्क नहीं पता चलता। जीन के अनेक रूप को हम अलील कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आईफोन को मान लो एक जीन है और आईफोन के इतने अनेक रूप है ना, iPhone 14, iPhone 14 pro, iPhone 14 pro max, ठीक है, 15 आ, आने वाला है, शायद आ गया होगा। वो उसके अलील से ऐसे ही तुम्हें याद करने के लिए समझा रहे हैं। अब अगर आपसे कोई पूछे कि जीन प्रेजेंट कहाँ होता है, ये क्रोमोसोम है, तो क्या मैं ये कह सकती हूँ पूरा का पूरा क्रोमोसोम जीन है? नहीं, मैं ये नहीं कह सकती। जो जीन होता है वो क्रोमोसोम पे लोकेटेड होता है लीनियरली एक लाइन में। यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल जीन एक्स मौजूद है, यहाँ पर एग्जाम्पल जीन वाई मौजूद है। तो हम कतई ये नहीं कह सकते हैं the entire chromosome is a gene. हम कहते हैं जीन कहीं कहीं पर लोकेटेड है, जहां पर वो लोकेटेड होता है उसको क्या कहा जाता है, लोकस। ये वाला लोकस है जीन एक्स का और ये वाला लोकस है जीन वाई का। लोकस को रिलेट करो लोकेशन से। लोकेशन का मतलब होता है अड्डा, तो जीन जहां लोकेटेड है उस अड्डे को हम लोकस कहते हैं। हर जीन का अपना स्पेसिफिक लोकस होता है, है ना, और हर जीन के अपने अनेक रूप हो सकते हैं। दो रूप जनरली हम बोलते हैं, डोमिनेंट और रेसेसिव, उसको हम अलील कहते हैं। अलील के दो टाइप्स आप देख सकते हो, one is dominant, one is recessive. जैसे फॉर एग्जाम्पल एक कैरेक्टर है प्लांट हाइट, हर कैरेक्टर के बेटा दो ट्रेट्स होते हैं। अच्छा, बच्चों को ना समझ में नहीं आता कैरेक्टर और ट्रेट में फर्क क्या है। कैरेक्टर जैसे प्लांट हाइट कैरेक्टर है, अब किसी के जो प्लांट हाइट है वो लंबी आएगी, कोई प्लांट हाइट छोटी आती है, तो लंबा और छोटा आना उसके ट्रेट है, ठीक है। तो प्लांट हाइट उसके दो ट्रेट होते हैं, या तो टॉल आएगा या तो डॉर्फ आएगा, ठीक है। जैसे अगर मैं बोलूं स्किन कलर, स्किन कलर एक कैरेक्टर है, अब कोई गोरा है या डार्क है वो उसके ट्रेट्स हैं। अगर मैं बोलूं फ्लावर कलर, फ्लावर कलर एक कैरेक्टर है, अब फ्लावर कलर पिंक हो, रेड हो, वाइट हो, पर्पल हो, ये सारे उसके ट्रेट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो प्लांट हाइट के दो ट्रेट्स हैं, या तो बड़ा आएगा छोटा आएगा। जो टॉल होता है वो डोमिनेंट ट्रेट कहलाता है। डोमिनेंट ट्रेट क्यों कहते हैं बेटा? कोई एक ऐसा ट्रेट जो हर जनरेशन में एक्सप्रेस करता है, उसको दबाने वाला कोई है ही नहीं। डॉर्फ एक रेसेसिव ट्रेट है, ये डोमिनेंस के प्रेजेंस में अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। जैसे घर में भी बेटा मम्मी या पापा होते हैं तो किसी एक की चलती है ना ज्यादातर केसेस में, या तो पापा डोमिनेंट होंगे तो मम्मी की नहीं चलेगी। किसी केस में अगर मम्मी डोमिनेंट है और मम्मी और पापा दोनों साथ में हैं तो मम्मी की चलेगी, पापा की नहीं चलेगी। लेकिन पापा की कभी नहीं चलेगी क्या? जो रेसेसिव होता है उसकी कभी नहीं चलती, चलती है। पापा की फिर कब चलेगी? जब मम्मी घर पर नहीं है, है ना। या जिस केस में मम्मी रेसेसिव है तब मम्मी की कब चलेगी? जब पापा घर पर नहीं है। तो रेसेसिव सिर्फ अकेला हो तभी एक्सप्रेस कर पाता है, हमेशा एक्सप्रेस नहीं कर पाता, बट डोमिनेंट हमेशा एक्सप्रेस कर पाते हैं। ये ऐसे फिनोटाइप है। अब डोमिनेंट ट्रेट को कंट्रोल करने के लिए होते हैं डोमिनेंट एलील, रेसेसिव ट्रेट को कंट्रोल करने के लिए होते हैं रेसेसिव एलील। genetics बेटा जो एक साइंस है ना, उसमें हम लैंग्वेज लेटर्स का प्रयोग करते हैं। उन लेटर्स को क्यों इस्तेमाल करते हैं? बार बार तुम टॉल थोड़ी लिखोगे, अगर कैपिटल टी भी लिख दिए तो समझ जाना टॉल है। डॉर्फ के लिए स्मॉल टी लिख दिए समझ जाना डॉर्फ है। तो हम कैरेक्टर्स को, ट्रेट्स को दर्शाने के लिए अल्फाबेट्स का इस्तेमाल करते हैं। अगर डोमिनेंट ट्रेट है तो कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है, और अगर रेसेसिव ट्रेट है बेटा तो स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है by convention, by default. So that आपको समझ, देखते ही समझ में आ जाए, अगर कैपिटल है तो डोमिनेंट है और स्मॉल है तो रेसेसिव है। जो कैपिटल के लिए हम एलील्स चुनते हैं, अक्षर चुनते हैं, लेटर चुनते हैं, उसी का छोटा वर्जन इस्तेमाल किया जाता है डॉर्फ के लिए। ये नहीं कि तुम स्मॉल डी लिख दोगे, नहीं, ऐसे बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा अगर हर के लिए तुम अलग-अलग अक्षर यूज करोगे। इसीलिए जो डोमिनेंट के लिए आप इस्तेमाल करते हो उसी का छोटा भाई, उसी का छोटा वर्जन डॉर्फ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर कैपिटल टी है तो डॉर्फ को दिखाने के लिए हमने स्मॉल टी का इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो डोमिनेंट अलील क्या हो गया, कैपिटल टी, और रेसेसिव अलील क्या हो गया, स्मॉल टी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं और डिस्कस करते हैं अब अलील्स को रिप्रेजेंट कैसे करोगे। तीन तरीका होता है बेटा अलील्स को रिप्रेजेंट करने का। जैसे फॉर एग्जाम्पल दोनों, जैसे मान लो ये क्रोमोसोम वन क्रोमोसोम वन है, ये भी क्रोमोसोम वन क्रोमोसोम वन है। फॉर एग्जाम्पल बेटा क्रोमोसोम वन क्रोमोसोम वन है, मतलब मैंने तीन केस लिया है, पहला केस ये, दूसरा केस ये, तीसरा केस ये, और तीनों केस में मैंने डिप्लॉयड कंडीशन ली है। कैसे पता डिप्लॉयड है? जब हर क्रोमोसोम अपने जोड़े में मौजूद है, जोड़े में है ना, डिप्लॉयड है। ये भी क्रोमोसोम अपने जोड़े में है, डिप्लॉयड है। ये भी क्रोमोसोम अपने जोड़े में है, डिप्लॉयड है, ठीक है। अब क्रोमोसोम्स में क्या प्रेजेंट होता है? जीन प्रेजेंट होता है। जीन के अनेक रूप होते हैं, उनको अलील कहते हैं। मान लो प्लांट हाइट वाला लेते हैं, प्लांट हाइट के लिए हमारे पास एक जीन होगा, प्लांट के पास, हमारे पास नहीं, प्लांट हाइट के लिए प्लांट के पास जीन होगा, ठीक है। उस जीन के दो अलील्स हैं, एक है कैपिटल टी और एक है स्मॉल टी। तो ये किस किस तरीके से प्लांट के अंदर प्रेजेंट रह सकता है, ये देखो। एक है कि दोनों लोकस पर कैपिटल टी कैपिटल टी हो, ठीक है, या दोनों लोकस पर कैपिटल टी स्मॉल टी हो, या दोनों लोकस पर स्मॉल टी स्मॉल टी हो। ये लोकस किसके हैं बेटा? ये लोकस हैं for gene that control that control plant height, ठीक है। यहां पे भी देखो, ये लोकस जीन के लिए है जो प्लांट हाइट को कंट्रोल कर रहा है। मतलब अगर डिप्लॉयड क्रोमोसोम है, अगर डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में जितने भी हमारे सेल्स होते हैं हर क्रोमोसोम जोड़े में ही मौजूद होता है, चाहे क्रोमोसोम वन हो, टू हो, थ्री हो, हर क्रोमोसोम जोड़े में है। That means वो सेल डिप्लॉयड है। हमें ऐसे ही डिप्लॉयड थोड़ी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि हमारा हर सेल में जो क्रोमोसोम है वो इसी तरीके से सेट्स में मौजूद है। That means अगर कोई डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है तो उस जीन के लिए कितने लोकस पॉसिबल है? दो लोकस। ये देखो, एक लोकस वन, एक लोकस टू। यहां पे भी देखो, एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म के लिए वो जीन जो प्लांट हाइट को कंट्रोल करता है कितने लोकस हैं? एक लोकस ये, एक लोकस ये। यहां पे भी देखो, जीन क्या है? प्लांट हाइट। प्लांट हाइट के दो एलील्स हैं, दो एलील्स के लिए कितने लोकस पॉसिबल हैं? एक लोकस ये, दूसरा लोकस ये।
ठीक है, तो फॉर अ डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म अगर एक जीन है तो दो लोकस पॉसिबल होंगे। हैप्लॉयड ऑर्गेनिज्म के लिए एक जीन के पास एक ही लोकस पॉसिबल होगा। ठीक है, अब अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर किसी प्लांट के अंदर इस प्रकार का जीनोटाइप मौजूद है तो प्लांट की हाइट कैसी आएगी? टॉल आएगी। ये अगर प्लांट के पास अंदर प्लांट इस प्रकार के एलिलिक अरेंजमेंट का बना हुआ है तो कैसी हाइट आएगी? देखो टी क्या है बेटा? डोमिनेंट है, डोमिनेंट वाले की चलती है। स्मॉल टी बेचारा तो दब जाएगा ना, एक्सप्रेस ही नहीं कर पाएगा डोमिनेंट के केस में। इसके साथ तो डोमिनेंट है, डोमिनेंट बोलेगा तुम्हारी नहीं सुनूँगा, किसकी सुनूँगा? सिर्फ इसकी सुनूँगा, और इसकी सुनूँगा तो हाइट क्या आ जाएगी? कैपिटल टी की चलेगी तो हाइट आएगी टॉल। अब यहाँ पर दोनों लोकस पर स्मॉल टी स्मॉल टी है तो स्मॉल टी के तो बड़े मजे आ गए, वो तो खुश, यार उसको दबाने वाला ही कोई नहीं है, कैपिटल टी तो मौजूद ही नहीं है। तो मैंने बताया था ना रेसेसिव की कब चलती है, जब डोमिनेंस उसके आसपास नहीं होते हैं। तो देखो डोमिनेंट एलील है नहीं, ये खुश, ये मस्त ड्वार्फ दे देंगे। तो जब एक प्लांट को आप बाहरी रूप से देखते हो कि उसकी हाइट बड़ी आ रही है या उसकी हाइट छोटी आ रही है, तो ये क्या है? एक प्लांट का फिजिकल एक्सप्रेशन है कि वो मॉर्फोलॉजिकली मतलब बाहर से कैसा दिखाई देता है। तो ये जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि प्लांट टॉल आ सकता है या ड्वार्फ आ सकता है, एक्चुअली में मैंने आपको क्या समझाया है? फिनोटाइप समझाया है। तो फिनोटाइप का मतलब, फिनो का मतलब फिजिकल अपीयरेंस की प्लांट बाहर से कैसा दिख रहा है हाइट के रिस्पेक्ट में, टॉल है या शॉर्ट है, that is called as phenotype. ठीक है, और ये जो मैंने आपको बताया है कैपिटल टी कैपिटल टी, यहाँ पर कैपिटल टी स्मॉल टी और यहाँ पर स्मॉल टी स्मॉल टी, ये मैं क्या आपको बता रही हूँ कि किस प्रकार के जीन्स का बना हुआ है एक ऑर्गेनिज्म के अंदर जेनेटिक मेकअप क्या है, जेनेटिक कॉम्पोजिशन क्या है, इसको मैं क्या कहूंगी? जीनोटाइप कहूंगी। तो जीनोटाइप क्या होता है? Genetic makeup of an organism या genetic composition of an organism. जैसे अगर कभी क्वेश्चन में कैपिटल टी कैपिटल टी लिखा हो, for example capital T small T लिखा हो, स्मॉल टी स्मॉल टी लिखा हो, तो ये क्या दर्शा रहा है? ये जीनोटाइप दर्शा रहा है। ठीक है, उसके बाद बेटा आपने बहुत बार ये वर्ड सुने होंगे, होमोजाइगस प्योर, हेटेरोजाइगस इम्प्योर। इसका मतलब क्या होता है? होमोजाइगस या प्योर का मतलब होता है जब दोनों ही लोकस पर, मान लो प्लांट हाइट वाला जीन है, सेम एग्जाम्पल प्लांट हाइट वाला जीन है, और अगर ये डिप्लॉयड सेल है, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है। कैसे पता चला मैम डिप्लॉयड है? क्योंकि यहाँ पर भी हमने देखा तो क्रोमोसोम वन दो सेट में मौजूद है, ठीक है। अब हम सेम जीन का एग्जाम्पल ले रहे हैं, सेम कैरेक्टर का एग्जाम्पल लिया है, डिप्लॉयड है तो उस जीन के कितने लोकस पॉसिबल होंगे? दो। यहाँ पर जब दोनों लोकस पर सेम सेम अलील मौजूद हो, यहाँ पर दोनों लोकस पर जब सेम सेम अलील मौजूद हो, तो ऐसे कंडीशन को प्योर या होमोजाइगस कहते हैं। मतलब सेम सेम, अगर कैपिटल टी है तो कैपिटल टी, स्मॉल टी है तो स्मॉल टी। इसको मैं सिर्फ कैपिटल टी कैपिटल टी ऐसे भी लिख सकती हूँ, इसको मैं सिर्फ स्मॉल टी स्मॉल टी ऐसे भी लिख सकती हूँ। ऐसे कंडीशन को प्योर या होमोजाइगस कहा जाए। Homo means same same, capital R capital R homozygous, capital Y capital Y homozygous, capital A capital A homozygous, capital B capital B homozygous, same same, small b small b homozygous, small c small c homozygous, small x small x homozygous, small y small y homozygous, same same homozygous. Heterozygous, hetero का मतलब क्या होता है? डिफरेंट, मतलब आप अलग अलग होंगे। एक लोकस पर डोमिनेंट होगा, दूसरे लोकस पर रेसेसिव होगा। ये देखो यहां पर कैपिटल टी, यहां पर स्मॉल टी। इस कंडीशन को हम हेटेरोजाइगस या इम्प्योर कंडीशन कहते हैं। ये बहुत वर्ड आता है एनसीईआरटी में। उसके बाद है हेमीजाइगस। हेमीजाइगस में क्या होता है, आपने कलर ब्लाइंडनेस का एग्जाम्पल पढ़ा होगा। ज्यादातर कलर ब्लाइंडनेस आपको मेल्स में दिखाई देता है। तो मान लो अगर ये एक्स क्रोमोसोम है और ये वाई क्रोमोसोम है, ठीक है, तो आप देखोगे कि यहाँ पर कलर ब्लाइंड का जीन होता है एक्स क्रोमोसोम पर, यहाँ पर कलर ब्लाइंड का जीन नहीं होता। तो जब कोई एक जीन का अलील सिर्फ एक क्रोमोसोम पर मिले, उसका कोई भी अलील दूसरे क्रोमोसोम पर नहीं मिलता है, इस कंडीशन को हेमीजाइगस कहते हैं। इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ एक्स सी वाई, ठीक है। तो ये जो मेल है वो मेल कलर ब्लाइंड है, कौन सी कंडीशन में? हेमीजाइगस कंडीशन में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, टाइप्स ऑफ गैमीट बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, इसको हम बैकबोन ऑफ genetics कहते हैं, ठीक है। अगर ये नहीं बनाना आता आपको तो आप क्रॉस नहीं परफॉर्म कर पाते हो, because her cross में what you have to do, you have to see कि गैमीट्स कैसे बनेंगे, एम आई राइट? तो आओ चलो देखते हैं प्योर टाइप। प्योर मतलब homozygous, for example capital T capital T है, ये प्योर है, तो इसमें एक ही टाइप ऑफ गैमीट तो पॉसिबल होता है कैपिटल टी। मान लो स्मॉल टी स्मॉल टी है, ये भी प्योर है। तो सबसे पहले अगर आप टाइप्स ऑफ गैमीट्स बना रहे हो तो आपको ये देखना है बेटा कि वो प्योर है या इम्प्योर है। अगर वो प्योर है तो एक ही टाइप ऑफ गैमीट बनेगा और कोई टाइप पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। ये small T small T pure है तो यहाँ से भी सिर्फ एक ही टाइप ऑफ गैमीट बनेगा। तो अगर प्योर टाइप है हमेशा एक ही टाइप ऑफ गैमीट बनेगा, ऑलवेज वन।
बट अगर इम्प्योर टाइप है तो आपको फॉर्मूला लगाना पड़ता है two to the power one, sorry two to the power n, where n क्या है बेटा, where n is number of, number of heterozygous pair. जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बोलूं कैपिटल टी स्मॉल टी है, कोई पेरेंट ऐसा है कैपिटल टी स्मॉल टी, तो आप बताइए कितने टाइप्स ऑफ गैमीट्स बनेंगे। ये सबसे पहले तो आपको ये बताने के लिए आपको ये बताना पड़ेगा ये इम्प्योर हैं या प्योर हैं। तो सबसे पहली बात तो देखो अलग-अलग हैं तो इम्प्योर हैं, और जैसे ही आपको पता चल जाएगा इम्प्योर हैं तो फॉर्मूला लगा लीजिए two to the power n. यहाँ पर एन कितना होगा, कितने हेटेरोजाइगस पेयर है, कितना जोड़ा है, एक ही जोड़ा है, तो two to the power one two types of gamete मिलेगा। कौन से दो टाइप, एक कैपिटल टी और एक स्मॉल टी। ठीक है, अगर मैं आपसे बोलूं capital R small R capital Y small Y है, तो अगर मैं आपसे बोलूं कि क्या है ये, तो आप बोलोगे मैम इम्प्योर है। फॉर्मूला लगाओगे two to the power two, two क्यों लगाया, क्योंकि देखो एक हेटेरोजाइगस पेयर ये, दूसरा हेटेरोजाइगस पेयर ये, तो two to the power two क्या हो जाएगा, फोर। और कौन से चार टाइप्स बनेंगे, डायहाइब्रिड क्रॉस याद करो, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y and small R small Y. जो भी टाइप्स आप बनाते हो ना बेटा, वो टाइप्स एक दूसरे से रिपीट नहीं होने चाहिए, क्योंकि आपको टाइप्स बताने हैं और टाइप्स का मतलब कितने प्रकार के हैं, तो प्रकार सेम थोड़ी हो सकते हैं, है ना। हमें नंबर ऑफ गैमीट से मतलब नहीं है, हमें सिर्फ टाइप्स ऑफ गैमीट से मतलब होता है। ठीक है, ओके। नेक्स्ट अगर मैं आपसे पूछूं कि अगला जो हमारा टॉपिक होने वाला है that is Mendel's inheritance. तो मेंडल जी ने बहुत शिद्दत से सात साल तक काम किया था, और सात साल पर किस पर काम किया था, मटर पर। तो मेंडल जी को सात साल लग गए यार genetics समझने में। तो तुम अगर ये लेक्चर समझने के तौर पर देख रहे हो तो आपको मैंने पहले बताया ना, समझने के लिए विस्तार लेक्चर देखिए, रिविजन के लिए लेक्चर देखिए, है ना। तो तुम मेरी भावनाओं को समझ रहे होगे। तो मेंडल ने किस पर काम किया था बेटा, गार्डन पी पर। गार्डन पी का साइंटिफिक नेम क्या है, पाइजम सटाइवम। तो he worked for how many years, he worked for seven years. छप्पन में स्टार्ट किया था, 1856 टिल 1863 सिर्फ मटर पर काम करते रह गए, क्योंकि हर जनरेशन में इनको inheritance पैटर्न स्टडी करना था। अब मटर को ही क्यों चुना, उसके भी बड़े सारे रीजंस हैं। ठीक है, वाई पी, तो बहुत क्लियर कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स होते हैं, एक वायलेट फ्लावर तो एक वाइट फ्लावर, हाइट प्लांट की टॉल या तो डॉर्फ। तो क्लियर कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स की वजह से इन्होंने मटर पर काम किया था। लार्ज नंबर ऑफ सीड्स, मटर आप सबके घर में आता होगा, छीलते होगे, उसके अंदर कितनी सारी सीड्स मिल जाती है ना। और हर सीड को मेंडल जी फिर ज़मीन में उगाते थे, फिर उसके बड़े होने का वेट करते थे, फिर देखते थे कि अपने पेरेंट्स से कितने रिजेंबल कर रहे हैं, क्या inheritance आया है। फिर उनके जब बच्चे आते थे फिर यही, यही प्रोसेस वो रिपीट करते रहते थे। अब मटर पर इसलिए भी काम करते थे, मटर को उगाना बड़ा ईजी है, सीजनल है ना, लाइफ साइकिल जो होती है बड़ी छोटी सी होती है, कुछ थ्री फोर मंथ्स ही होती है। आप मटर देख लो, तीन चार महीने मिलते हैं उसके बाद गायब। तो उनको ग्रो करना, उनके बारे में inheritance पढ़ना बड़े ईजी हो जाता है। सोचो हम पे अगर inheritance पढ़ने लगे तो पहली बात तो हमारा लाइफ स्पैन ही बहुत बड़ा है, उनको बहुत वेट करना पड़ेगा, है ना। इसीलिए हमेशा जब भी एक्सपेरिमेंट करते हैं ऐसे मटेरियल का चुनाव करते हैं जिनका लाइफ स्पैन ठीक ठाक हो, पढ़ना ईजी हो। तो ये सीजनल प्लांट था, बहुत जल्दी अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेता है एक सीजन में। बड पॉलिनेशन होता है, बड पॉलिनेशन से क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन मिलेगी, और सेल्फ पॉलिनेशन से क्या फायदा होता है बेटा, ट्रू ब्रीडिंग। ठीक है, तो ये सारी वजह थी मटर पर काम करने का। तो इन्होंने कितने कैरेक्टर्स पर काम किया था बेटा, इन्होंने मटर पे स्टडी किए थे सेवन कैरेक्टर्स, और वो सेवन कैरेक्टर्स क्या थे, seven pairs of contrasting traits कह सकते हो, क्योंकि हर कैरेक्टर के दो ट्रेट्स थे, डोमिनेंट और रेसेसिव। तो हम इसको बोलते हैं seven pairs of contrasting traits. ठीक है, सेवन पेयर्स ऑफ कैरेक्टर सात थे, सेवन पेयर्स ऑफ, लेकिन ट्रेट्स कितने थे, सात पेयर। और एक मजे की बात बताएं, सात साल तक काम किया, सात कैरेक्टर पर काम किया, और तुम्हें मटर का क्रोमोसोम नंबर पता है? मटर का क्रोमोसोम नंबर, मटर वैसे क्या होता है, हैप्लॉइड, सॉरी डिप्लॉयड प्लांट है, तो two N is equals to fourteen, और हैप्लॉइड कितना, सात क्रोमोसोम। तो इनके लिए आई गेस सात बड़ा ही लकी था, क्रोमोसोम नंबर हैप्लॉइड भी सात, सात साल के लिए काम भी किया, सात कैरेक्टर्स पर ही काम किया। अच्छा एक और मजे की बात, मटर पर क्या यही सात कैरेक्टर्स पॉसिबल थे? नहीं, कैरेक्टर्स तो और भी सारे थे, बट मेंडल जी को पसंदीदा यही सात कैरेक्टर्स थे। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने सिर्फ इन्हीं सात कैरेक्टर्स पर ही स्टडी किया है, ऑल्दो और भी कैरेक्टर्स थे मटर के। तो सात कैरेक्टर्स देख लो कौन से हैं। एक है सीड शेप, ठीक है, seed colour, flower colour, pod shape, pod colour, flower position, stem height. तो one two three four five six सेवन। बट हर कैरेक्टर के दो ट्रेट्स होते हैं, एक डोमिनेंट एक रेसेसिव। तो सीड शेप का डोमिनेंट क्या है? राउंड, किसके ऊपर? रिंकल्ड के ऊपर। सीड कलर का डोमिनेंट क्या है? येलो, किसके ऊपर? ग्रीन के ऊपर। फ्लावर कलर में वाइट, वायलेट डोमिनेंट होता है वाइट के ऊपर। पॉड शेप में फुला हुआ, फुला हुआ इन्फ्लेटेड पॉड, देखो पापा लोग जो मार्केट से खरीदते होंगे तो फुला फुला पॉड लेते होंगे, तो वो डोमिनेंट है। कॉन्स्ट्रिक्टेड मतलब सिकुड़ा हुआ, ठीक है, वो रेसेसिव है। पॉड कलर में ग्रीन डोमिनेंट होता है येलो के ऊपर। फ्लावर पोजीशन में अगर साइड से ऐसे फ्लावर निकल रहे हैं तो वो एक्सियल फ्लावर, एक्सियल मतलब लेटरल, ठीक है, वो डोमिनेंट होता है। और जब एकदम ऐसे टिप पर मिलता है एंड पर, तो उसको टर्मिनल कहते हैं, ये रेसेसिव होता है। स्टेम हाइट में टॉल आ रहा है तो डोमिनेंट। हर एक ट्रेट को डोमिनेंट या रेसेसिव कहने का पीछे का एक ही मकसद है, डोमिनेंट वो इसलिए है क्योंकि हर जनरेशन में अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है, रेसेसिव तभी कर पाती है जब वो होमोजाइगस में हो। रेसेसिव ओनली can express जब वो होमोजाइगस या प्योर फॉर्म में हो, ठीक है। और देखो ये सात डोमिनेंट ट्रेट हैं, तो ये सात ये हो गए, सात ये हो गए। हर प्लांट में देखो ये सात प्लांट की वैरायटीज ये हो गई, सात प्लांट की वैरायटीज ये हो गई, फोर्टीन। इसीलिए एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि मेंडल जी ने फोर्टीन ट्रू ब्रीडिंग प्लांट वैरायटीज पर काम किया था। तो ये हमने सारी एनसीईआरटी की मैपिंग कर ली अपने दिमाग में। अब चलते हैं आगे, पढ़ते हैं एनसीईआरटी की बात। अब इन्होंने अपने inheritance को पढ़ने के लिए दो प्रकार के क्रॉस किए थे। जो वेल नोन क्रॉस है that is monohybrid and dihybrid. तो मोनोहाइब्रिड में क्या किया था इन्होंने, एक मटर का प्लांट जिसकी हाइट बड़ी थी और दूसरा मटर का प्लांट जिसकी हाइट छोटी थी उसको क्रॉस करा दिया। कैपिटल टी कैपिटल टी वाले को क्रॉस करा दिया स्मॉल टी स्मॉल टी वाले से, है ना। इन्होंने प्योर ट्रू ब्रीडिंग करके प्योर कंडीशन वाले प्लांट लिए थे, मतलब ये जो टॉल प्लांट था वो पूरी तरीके से प्योर था, ये जो डॉर्फ था ये पूरी तरीके से प्योर था। जब यहाँ से गैमीट बनाओगे कैपिटल टी, यहाँ से बनाओगे स्मॉल टी, प्योर है तो एक ही टाइप ऑफ गैमीट आएगा। एफ वन में फिर कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा। एफ वन में कितने भी बच्चे आए, इस मटर के सौ बच्चे क्यों ना आए, सारे बच्चों का genetic makeup capital T small T होगा और सारे बच्चे फिर कैसे होंगे, टॉल। अब मेंडल जी को लगा कि एफ वन में, एफ वन जनरेशन में पहला जो बच्चा आया, ऑफस्प्रिंग आया, प्रोजनी आई, या एफ वन हाइब्रिड बोलते हैं इसको, इसमें तो एक ही पेरेंट एक्सप्रेस हुआ, इसका फिनोटाइप क्या आएगा, टॉल। मतलब ये वाला ही पेरेंट अपने आप को एक्सप्रेस कर पाया, ये वाली तो गायब ही हो गई, एक्सप्रेस ही नहीं कर पाई। अब मेंडल जी बड़े दुविधा में फंस गए, ये क्या हो गया। तो मेंडल जी ने सोचा कोई बात नहीं, इनके बच्चे करा करके देखते हैं, शायद फिर ये आ जाए। तो यही कराया, एफ टू जनरेशन कराई। एफ टू में क्या कराते हैं बेटा, एफ वन की एफ वन से सेल्फिंग करा देते हैं। एफ वन क्या आया, capital T small T, capital T small T से सेल्फ करा दो।
ठीक है, यहाँ से आएगा दो type of gametes, capital T small T, यहाँ से भी आएगा दो types of gamete, capital T small T. मस्त पनेट स्क्वायर बना लो जैसा एनसीईआरटी में बना हुआ है। ठीक है, ये देखो बना हुआ है पनेट स्क्वायर। एक कॉम्बिनेशन कैपिटल टी कैपिटल टी का आएगा, एक कैपिटल टी स्मॉल टी, एक capital T small T small T small T. NCERT खोल करके बैठिए। तो हमने देखा कि चार में से तीन प्लांट क्या है बेटा, टॉल आ रहे हैं, 75% क्या है, टॉल है। फिर हमने देखा कि एक आउट ऑफ फोर क्या आ रहे हैं, डॉर्फ आ रहे हैं। तो अब जाकर के देखो बेटा, डॉर्फ अपने आप को एक्सप्रेस कर पाया। क्यों कर पाया? क्योंकि यहाँ पर ये जो डॉर्फ था स्मॉल टी स्मॉल टी, ये प्योर या होमोजाइगस में था। तो डॉर्फ क्योंकि एक रेसेसिव ट्रेट है, रेसेसिव अलील का बना हुआ है, they can only be expressed in homozygous या प्योर फॉर्म। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कितने हमारे रेशियो पूछूं, फिनोटिपिक रेशियो, तो क्या है थ्री इज टू वन, तीन क्या है टॉल, वन क्या है डॉर्फ। बट अगर मैं आपसे जीनोटाइप पूछूं, शुरुआत में बेटा सिर्फ पौधे ही तो दिख रहे हैं, उनको सिर्फ ये दिख रहा है कि तीन बड़े आए हैं, उन बड़ों में से कौन कैपिटल टी कैपिटल टी वाला है, कौन कैपिटल टी स्मॉल टी वाला, इनको नहीं पता चल रहा था। तो अब तो हम बड़े मजे में याद कर लेते हैं कि जीनोटाइप one is to two is to one है, बट वो पता कैसे चला था? उसको पता लगाने के लिए टेस्ट क्रॉस किया गया था। तो टेस्ट क्रॉस क्यों करते हैं बेटा? सीधा फंडा है टू नो द जीनोटाइप। कैसे पता लगाया जाता है बेटा जीनोटाइप? एक पौधा है जिसकी हाइट बड़ी है, बट हमें ये नहीं पता इसके अंदर का जो जीनोटाइप है वो कैपिटल टी कैपिटल टी है या कैपिटल टी स्मॉल टी है, वी डोंट नो दैट। हमें ये पता लगाना है। तो क्या करना चाहिए, हमें इस प्लांट को क्रॉस करा देना चाहिए इसके रेसेसिव पेरेंट से। ठीक है, रेसेसिव है मतलब डॉर्फ होगा, और डॉर्फ का तो हमें जीनोटाइप पता होगा, क्या होगा, स्मॉल टी स्मॉल टी। अगर इसके बच्चे फिफ्टी इज टू फिफ्टी के रेशियो में बनते हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट टॉल वाला प्लांट आ रहा है और फिफ्टी परसेंट डॉर्फ आ रहा है, तो ये इस बात का सबूत है बेटा कि हमारे डॉर्फ तो तभी आ सकते हैं ना जब रेसेसिव में हो, अकेला स्मॉल टी तो डॉर्फ लाएगा नहीं। तो इसके जब गैमीट बने होंगे स्मॉल टी, तो इसको एक ज़रूर से एक स्मॉल टी पार्टनर और मिला होगा। वो कहाँ से मिला होगा? इससे। अगर पेरेंट हमारा कैपिटल टी स्मॉल टी है तो ये वाला गैमीट जब इस वाले गैमीट से फ्यूज करेगा तभी ये कंडीशन आएगी और तभी डॉर्फ आएगा। तो बच्चों में अगर फिफ्टी इज टू फिफ्टी आ रहा है, फिफ्टी टॉल वाला मतलब डोमिनेंट फिनोटाइप आ रहा है और फिफ्टी रिसेसिव फिनोटाइप आ रहा है, रिसेसिव फिनोटाइप आते ही ये इस बात का सबूत है कि जो हमारा पेड़ है वो हेटेरोजाइगस डोमिनेंट है।
और मान लो पेड़ ऐसा है फॉर एग्जाम्पल कोई जो देखने में तो बड़ा है, हमें इसका फीनोटाइप तो पता है पर जीनोटाइप नहीं पता, तो फिर से इस पौधे का क्या कराओगे, इसके रेसेसिव के साथ क्रॉस करा दोगे। और क्रॉस कराने के बाद अगर बच्चे 100% टॉल आ रहे हैं, दैट मीन्स 100% सिर्फ डोमिनेंट फिनोटाइप ही आ रहा है, रेसेसिव नहीं आ रहा है, तो ये इस बात का सबूत है कि ये कैपिटल टी कैपिटल टी के फॉर्म में है, दैट मीन्स ये होमोजाइगस डोमिनेंट के फॉर्म में है, तभी रेसेसिव वाला एक्सप्रेस नहीं कर पाया। तो इस तरीके से बेटा अगर आपको जीनोटाइप जानना है तो टेस्ट क्रॉस कराया जाता है, उससे पता चल जाता है। तो मेंडल जी को जितने भी बच्चे मिले थे इसमें टॉल वाले, चाहे वो capital T capital T pure वाले हो, होमोजाइगस टॉल हो, या capital T small T impure या हेटेरोजाइगस टॉल हो, हर प्लांट का क्रॉस कराया था उनके रेसेसिव वाले से। और फिर जब बच्चे आ रहे थे, बच्चों को देख करके वो बता रहे थे कि अच्छा इसमें कोई रेसेसिव आया ही नहीं तो कैपिटल टी कैपिटल टी वाला होगा, इसमें आधे डोमिनेंट आधे रेसेसिव आ रहे हैं, that means capital T small T वाला होगा। तो कितना पेशेंस था ना। ऑब्वियसली genetics का फादर उनको ऐसे ही थोड़ी कहते हैं, है ना। यस। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं डाईहाइब्रिड क्रॉस की। जब inheritance एक जीन का पढ़ो तो उसको मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। जब inheritance दो जीन का पढ़ते हो और दो जीन दो कैरेक्टर को कंट्रोल करता है, उसका inheritance स्टडी करते हैं तो उसको डाईहाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। तो मोनोहाइब्रिड का क्या रिजल्ट था हमने देख लिया, अब डाईहाइब्रिड का रिजल्ट क्या है देख लेते हैं। इन्होंने एक मटर का प्लांट लिया जिसकी सीड येलो कलर की थी, शेप राउंड था। एक उन्होंने मटर का प्लांट ऐसा लिया जिसकी सीड रिंकल्ड थी और सीड का कलर ग्रीन था। तो देखो इन्होंने सीड शेप और सीड कलर पर काम किया है। तो सीड शेप और सीड कलर पर काम किया है, seed shape and seed colour, दो कैरेक्टर हैं, इन दोनों कैरेक्टर के लिए दो जीन होगा। तो दैट मीन्स डाईहाइब्रिड क्रॉस उन्होंने किया था कि जब दो जीन एक साथ प्रेजेंट होते हैं, दो अलग अलग कैरेक्टर को कंट्रोल करते हैं किसी एक प्लांट में, तो वो किस तरीके से इनहेरिट होते हैं नेक्स्ट जनरेशन में, ये इनको जानना था। ठीक है, चलो ठीक है। अब इन्होंने देखा कैपिटल आर कैपिटल वाई है, तो इस पेयर से एक चला जाएगा गैमीट फॉर्मेशन में कंट्रीब्यूट करने, और इस पेयर से एक अलील चला जाएगा गैमीट फॉर्मेशन में कंट्रीब्यूट करने के लिए। कैपिटल आर कैपिटल वाई एक टाइप ऑफ गैमीट यहां से मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि ये प्योर है। यहां से भी बेटा इस पेयर से स्मॉल are चला गया, इस पेयर से स्मॉल वाई चला गया, तो यहां से भी एक टाइप मिल गया स्मॉल आर स्मॉल वाई। क्यों मिला है एक टाइप और कोई टाइप ऑफ गैमीट क्यों नहीं मिला? क्योंकि ये प्योर है।
इन दोनों गैमीट्स को फिर क्रॉस करा दो, तुम्हारा F1 hybrid, जाइगोट या F1 progeny या F1 offspring कुछ भी कह सकते हो। तो क्या आया? Capital R small R capital Y small Y, ये तो हो गए इम्प्योर, कोई बात नहीं। मैम जीनोटाइप तो पता है, क्या इसका तुम फिनोटाइप लिख सकते हो? हाँ मैम क्यों नहीं लिख सकते। कैपिटल आर स्मॉल आर है तो चलेगी किसकी? कैपिटल आर की, डोमिनेंट है ना, तो देखो राउंड दे देगा। कैपिटल वाई स्मॉल वाई है, चलेगी किसकी? कैपिटल वाई की, डोमिनेंट है ना, तो कलर क्या दे देगा? येलो। तो ये जो सीड आएगा बेटा, इसका शेप क्या होगा? राउंड, और इसका कलर क्या होगा? येलो। फिर से ऑब्जर्व ये किया गया कि एक ही पेरेंट अपने आप को F1 में एक्सप्रेस कर पा रहा है, इस पेरेंट का तो बेटा नामो निशान नहीं है। फिर से क्या किया जाएगा? इनकी सेल्फिंग कराई जाएगी, हो सकता है F2 generation में ये आ जाए, और यही हुआ। ठीक है, तो F1 क्या आया बेटा? F1 आया capital R small R capital Y small Y, तो F2 generation के लिए टेस्ट किया गया। Capital R capital Y small Y का क्रॉस करा दिया इनके साथ। अब यहां से बेटा फॉर्मूला लगाओगे टू टू the power two, तो चार टाइप्स ऑफ गैमीट मिलेंगे। यहां से भी वही चार टाइप्स, और वो चार टाइप्स कौन होंगे? देखो capital R capital Y cap small R capital Y capital R small Y small R small Y, यही भी चार टाइप्स। अब इसको मेल फीमेल क्यों लिखा हुआ है? जिसका पॉलन ग्रेन इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर पॉलन ग्रेन हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये मेल पेरेंट कहलाएगा, और अगर हमने इसका स्टिग्मा इस्तेमाल किया है, पिस्टल गाइनोशियम इस्तेमाल किया है, तो ये फीमेल पेरेंट कहलाएगा। तो ये जब गैमीट बनाएगा स्पर्म तो उसको मेल गैमीट कहेंगे, ये जब बनाएगा तो उसको फीमेल गैमीट कहेंगे। तो इन्होंने इधर फीमेल गैमीट दिखाई है, इधर मेल गैमीट दिखाया है। फीमेल मेल को फ्यूज करा दो तो ये सारे जाइगोटिक कॉम्बिनेशन बन जाएंगे। आप देखो 16 हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि इस, इन पेरेंट के 16 ही बच्चे आ सकते हैं, बच्चे 1000 भी आ सकते हैं, 1000 सीड भी आ सकता है। मैंने आपको पहले ही बताया था हमें नंबर से मतलब नहीं, हमें टाइप से मतलब है। जितने भी बच्चे आए, 1000 बच्चे आए, 1000 बच्चे यही 16 टाइप के ही बने होंगे, है ना। वहां मोनोहाइब्रिड में 4 जाइगोट दिखाता है, ऐसा मतलब नहीं 4 ही बच्चे आएंगे, बच्चे एक भी आ सकते हैं, बच्चे 2 भी आ सकते हैं, बच्चे 3 भी आ सकते हैं, बट पॉसिबिलिटी दिखाते हैं हमेशा। बेटा ये जो डब्बा है ना, ये पनेट स्क्वायर है, इस पनेट स्क्वायर के थ्रू नंबर नहीं बताया जाता है, पॉसिबिलिटी बताई जाती है उन जीनोटाइप्स की जो जाइगोट, बच्चे, ऑफस्प्रिंग या सीड में आने की पॉसिबिलिटी होती है। ठीक है, तो आप देख लो, अगर आप काउंट करने लगोगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 out of 16 is round and yellow. ठीक है, 1 2 3, 3 out of 16 is wrinkled and yellow, दो, तीन। Three out of sixteen is green and round and one out of sixteen is wrinkled and green. देखो जो पेरेंट यहाँ एक्सप्रेस नहीं हुआ था वो एफ टू में जाकर के एक्सप्रेस हो गया है। तो nine out of sixteen is round and yellow, ठीक है, three out of sixteen is wrinkled and yellow, then three out of sixteen is round and green, one out of sixteen is wrinkled and green. तो रेशियो क्या हो गया, nine is to three is to three is to one, जिसमें नौ ये हैं, तीन ये हैं, तीन ये हैं, वन ये हैं। ये वाला बिल्कुल बेटा अपने पेरेंट से रिजेंबल कर रहा है, ये वाला भी देखो अपने पेरेंट से रिजेंबल कर रहा है। पेरेंट हमने ऐसे ही तो लिया था, राउंड एंड येलो। एक पेरेंट हमने कैसा लिया था, रिंकल्ड एंड ग्रीन, बिल्कुल। ये दोनों कहाँ से टपक गए, ये तो हमने पेरेंट ही नहीं लिए थे। तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगेगा कि ये तो इनके फिर बच्चे ही नहीं है क्योंकि इनसे मैच ही नहीं खा रहे। नहीं, बच्चे इनके ही हैं। तो ये इतने अलग टाइप के क्यों आ गए, हमने तो रिंकल्ड एंड येलो लिया ही नहीं है, देखो कहाँ लिया है पेरेंट में, हमने राउंड एंड ग्रीन तो लिया ही नहीं है, देखो कहाँ लिया है। तो ये कैसे आ गए बेटा, ये उस क्रॉसिंग ओवर का जब गैमीट बनता है उसका रिजल्ट है, ठीक है। क्योंकि ये क्रॉसिंग ओवर रिकॉम्बिनेशन का रिजल्ट है, इनको रिकॉम्बिनेंस कहते हैं। रिकॉम्बिनेंस को डिफाइन कैसे करोगे, जो पेरेंट से हट के आए that is recombinance, ठीक है। रेशियो देखो यहाँ लिखा हुआ है nine is to three is to three is to one. Genotype क्या होता है यहाँ पर, one is to two is to one, two is to four is to two, one is to two is to one, ठीक है। इसके जस्ट नीचे आपको एनसीईआरटी में नाइन जीनोटाइप्स पॉसिबल होते हैं। कितने जीनोटाइप्स बेटा, चार फीनोटाइप्स पॉसिबल होते हैं और नौ जीनोटाइप्स पॉसिबल होते हैं। कौन, one is to two is to one, two is to four is to two, one is to two is to one. जैसे ये एक कौन सा वाला है, देखो सिर्फ ये कैपिटल आर कैपिटल वाई ये एक ही बार है, ठीक है। तो इस वाले जीनोटाइप के आने के चांसेस कितने हैं, capital R capital R capital Y capital Y. इस वाले के आने के चांसेस कितने हैं, एक। This is small R small R small Y small Y. चार आने के किसके चांसेस हैं, आ, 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 चार आने के चांसेस दिखाऊं अभी, ये देखो, ये वाला देखो, सारे क्या हैं, capital R small R capital Y small Y, ठीक है। इसी तरीके से आप हर का ढूंढ सकते हो, ट्राई करना, ठीक है, नहीं तो डिटेल लेक्चर में आपको पता चल जाएगा सारा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद बेटा ये सब करने के बाद ऑब्जर्वेशन क्या दी गई। जब मेंडल जी ने मोनोहाइब्रिड क्रॉस परफॉर्म कर लिया था तो उस पर बेस्ड दो ऑब्जर्वेशंस उन्होंने बताई, एक थी लॉ ऑफ डोमिनेंस और एक थी लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। उन्होंने कहा डोमिनेंस नाम की चीज़ चलती है inheritance के दौरान और सेग्रीगेशन नाम की चीज़ चलती है। डोमिनेंस का क्या मतलब है, जैसे एफ वन में कैपिटल टी स्मॉल टी आ रहा था तो स्मॉल टी के तो चल ही नहीं रही थी, जिसकी नहीं चलती उसको इन्होंने रेसेसिव फैक्टर कह दिया और जिसकी चलती है उसको इन्होंने डोमिनेंट फैक्टर कह दिया। एक्चुअली मेंडल जब ये चीज़ पढ़ रहे थे ना बेटा, तब किसी को पता ही नहीं था जीन क्या होता है, क्योंकि डिस्कवरी ही नहीं हुई थी। तो ये बस कहते रहते थे कोई ना कोई चीज़ पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जाती है और उसका नाम फैक्टर दे दिया, और आज उसी फैक्टर को हम जीन के नाम से जानते हैं और जीन के उन दो रूप्स को हम अलील कहते हैं। जो एक्सप्रेस कर पाता है डोमिनेंट, जो नहीं कर पाता वो रेसेसिव। ठीक है, अब सेग्रीगेशन का क्या मतलब होता है, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी था एफ वन में, इनको जब गैमीट्स बनाना था तो अभी एफ वन है मतलब प्लांट है, प्लांट क्या होते हैं, डिप्लॉयड है। तो डिप्लॉयड कंडीशन को दिखाने के लिए हमेशा दो सेट ऑफ जीन साथ में लिखे जाते हैं। दो सेट ऑफ जीन, दो अक्षर, दो अलील साथ में देखते ही समझ जाओगे ये डिप्लॉयड है। बट जब गैमीट बनाना होता है बेटा, तो गैमीट तो क्या होते हैं, हैप्लॉयड होते हैं, और गैमीट हमेशा मियोसिस के थ्रू बनते हैं, और जब मियोसिस चलती है बेटा तभी ये लॉ चलता है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। ठीक है, उस दौरान क्या होता है, जो अलील्स अभी पेयर में मौजूद हैं वो सेग्रीगेट कर जाते हैं। सेग्रीगेट का मतलब सेपरेट कर जाते हैं। एक गैमीट में एक अलील चला जाएगा जो कि देखते ही समझ में आ रहा है टॉल कैरेक्टर के लिए है, दूसरे अलील में दूसरा, सॉरी, दूसरे गैमीट में दूसरा अलील चला जाएगा। तो जो अभी साथ में प्रेजेंट थे वो सेग्रीगेट या सेपरेट कर जाते हैं ड्यूरिंग गैमीट फॉर्मेशन। इसको बोलते हैं law of segregation. Law of segregation वाले लॉ, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है बेटा, इसीलिए इसको यूनिवर्सल लॉ कहा गया है। No exception, that is universal law. But law of dominance का बेटा एक्सेप्शन है, ठीक है, इसीलिए law of dominance universal law नहीं होती है। बहुत जगह ऐसी है बेटा, बहुत केसेस ऐसे हैं जहां पर मेंडल जी की कही हुई बात पूरी तरीके से एप्लीकेबल नहीं होती है। वो एक्सेप्शंस भी पढ़ेंगे और उन्हीं एक्सेप्शंस के अंदर आपको लॉ ऑफ डोमिनेंस का एक्सेप्शन भी मिल जाएगा। और इसीलिए क्योंकि ये हर जगह तो एप्लीकेबल है नहीं, इसीलिए this is not a universal law. तो अगर आपसे पूछा जाए दो लॉ जो मोनोहाइब्रिड पर बेस्ड थे वो ये है। तो जो तीसरा लॉ पढ़ते हो वो कौन सा है, that is law of independent assortment. ये कब पिक्चर में आया, ये कब नजरों में आया, जब मेंडल जी ने डाई हाइब्रिड क्रॉस पढ़ा। ठीक है, डाई हाइब्रिड क्रॉस जब पढ़ा तो इनको समझ में आया, अच्छा ये भी कोई चीज होती है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। इसका क्या मतलब है? डाई हाइब्रिड क्रॉस में बेटा दो कैरेक्टर्स लिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल एफ वन में आपको मिला था capital R small R, capital Y small Y. ये वाला जो पेयर है ये शेप के लिए है, ये वाला जो पेयर है वो कलर के लिए है। तो जब दो कैरेक्टर साथ में प्रेजेंट होते हैं in a dihybrid cross in an offspring, तो ये दो कैरेक्टर्स को एक दूसरे पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं होती। ये वाला कैरेक्टर जब सेग्रीगेट होता है गैमीट बनाने के लिए तो वो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट हो सकता है, असॉर्ट हो सकता है। इसका क्या मतलब है? जैसे फॉर एग्जांपल कैपिटल आर है बेटा, तो वो कैपिटल वाई के साथ भी असॉर्ट हो सकता है independently, capital R small Y के साथ भी असॉर्ट हो सकता है इंडिपेंडेंटली, स्मॉल आर इंडिपेंडेंट है तो वो किसी के साथ भी जा सकता है, कैपिटल वाई के साथ गैमीट बना सकता है टाइप, और ये स्मॉल आर स्मॉल वाई के साथ बना सकता है। ये जो चार टाइप्स ऑफ गैमीट्स बनते हैं वो इसी बात का सबूत है कि भले ही डायहाइब्रिड क्रॉस में दो कैरेक्टर्स हमने ले लिए, बट ऐसा नहीं है कि ये दोनों मिक्स हो जाएंगे या एक दूसरे पर डिपेंडेंट हो जाएंगे। सीड शेप का जो सेग्रीगेशन होगा वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट होगा सीड कलर से या वाइसी वर्सा। कोई किसी ने कसम नहीं खा रखी है कि मैं तो सीड शेप वाला हूं अलग ही रहूंगा, नहीं, सीड शेप वाला अलील सीड कलर के साथ मौजूद है। इन्होंने ये भी कसम नहीं खा रखी मैं डोमिनेंट हूं तो डोमिनेंट के साथ ही रहूंगा, मैं डोमिनेंट हूं रेसेसिव के साथ भी रह सकता हूं। इसको बोलते हैं law of independent assortment. But इसका भी बेटा एक्सेप्शन है, और वो एक्सेप्शन क्या है बेटा? वो एक्सेप्शन है लिंकेज। क्योंकि बेटा ये जो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट है ना, ये तभी चल सकती है जब हर जीन अलग-अलग क्रोमोसोम पर हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये क्रोमोसोम वन है, ये क्रोमोसोम टू है फॉर एग्जाम्पल, और अगर सीड शेप वाला जीन एक क्रोमोसोम पर मौजूद है और फिर दूसरे क्रोमोसोम पर जा करके सीड कलर मौजूद है तो, तो ये पॉसिबल है। जैसे आप हॉस्टल्स में रहते हो बेटा, फॉर एग्जाम्पल रहोगे या रह रहे हो, तो अगर आपका कमरा बिल्कुल अलग है और आपका जो, अ, दूसरा फ्रेंड है उसका कमरा बिल्कुल अलग है, तो आपको ये नहीं देखना पड़ेगा कि मैं सो जाऊं, बत्ती बंद तो नहीं करेगा, ये साउंड तो नहीं बजाएगा, म्यूज़िक तो नहीं तेज करेगा, फ़ोन पर अपने सखी से बात तो नहीं करेगा। ठीक है, आपको हर चीज़ अपना जो वर्किंग प्रोसीजर है आपको उसके हिसाब से करना पड़ता है, या दूसरे वाले फ्रेंड को आपके हिसाब से करना पड़ेगा अगर आपका कमरा सेम है, because you are sharing the same room.
बट अगर आपका अलग अलग कमरा है, आप जो मर्जी करो, तेज बजाओ, दिन भर जिससे बात करना है करो, पढ़ाई करनी है पढ़ो, रात में पढ़ना है बत्ती ऑन करके पढ़ो, you you don't care because you are independent. आप अलग हो, आप अलग रह रहे हो, है ना। तो ये इंडिपेंडेंट वाला जो लॉ है ये तभी एप्लीकेबल होगा जब जो जीन है जिस कैरेक्टर के लिए, वो कैरेक्टर वाला जीन अलग अलग क्रोमोसोम पर है। तो सीड कलर वाला जीन इंडिपेंडेंटली असॉर्ट करेगा और सीड कलर शेप वाला जीन इंडिपेंडेंटली असॉर्ट करेगा। बट ऐसा होता थोड़ी है, हर जीन हर क्रोमोसोम पर थोड़ी प्रेजेंट होता है। हाँ, हर जीन अलग अलग क्रोमोसोम पर थोड़ी प्रेजेंट होता है। तीस हजार जीन है हमारे पास, इस हिसाब से तो हमारे पास तीस हजार क्रोमोसोम होने चाहिए, हर जीन के लिए अलग कमरा। बट ऐसा होता है क्या? नहीं, हमारे पास वही तेईस पेयर ही क्रोमोसोम्स के हैं और उसी तेईस पेयर पर वो सारे के सारे तीस हजार जीन हैं। तो ये इस बात का इंडिकेशन है कि एक क्रोमोसोम पर एक से ज़्यादा जीन है और जहाँ एक कमरे में एक से ज़्यादा जीन होंगे इनकी असॉर्टमेंट इफेक्ट होती है और उसको हम लिंकेज कहते हैं। तो ये हर जगह चल ही नहीं सकता और जो फिनोमिना इसका एक्सेप्शन बनता है वो होता है लिंकेज। ठीक है, तो अगला टॉपिक हमारा क्या होने वाला है बेटा? लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन। क्या होने वाला है बेटा? Linkage and recombination. Okay, तो लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन समझ लेते हैं। अच्छा, इसको समझाने से पहले बेटा मैंने आपको बताया था ना कि बहुत जगहों पर बहुत केसेस ऐसे देखे गए जहां पर मेंडल जी की inheritance एप्लीकेबल नहीं थी और वो बन गए मेंडेलियन inheritance के एक्सेप्शन। तो क्या क्या एक्सेप्शन है बेटा? एक एक्सेप्शन है हमारा इनकम्प्लीट डोमिनेंस। फटाफट इनकम्प्लीट डोमिनेंस वाला पन्ना खोल लीजिए एनसीईआरटी का। इस डोमिनेंस को इनकम्प्लीट इसलिए कही गई है बेटा क्योंकि law of dominance completely applicable हुआ ही नहीं है। क्यों नहीं हुआ? देखो यहाँ पर एक लिया गया रेड फ्लावर, तो रेड फ्लावर के लिए red R capital R capital R और वाइट फ्लावर से इसका करा दिया था क्रॉस, तो वाइट के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर, तो यहाँ से एक आएगा गैमीट कैपिटल आर, यहाँ से एक गैमीट आएगा स्मॉल आर, इनको फ्यूज कराओगे तो एफ वन हाइब्रिड क्या आया? Capital R small are. तो अगर लॉ ऑफ डोमिनेंस चलती तो रेड आना चाहिए था, बट मजे की बात तो है कि रेड आया ही नहीं था। लाल और वाइट का इंटरमीडिएट कलर क्या होता है? पिंक, तो पिंक कलर आया इस फ्लावर का। इन्होंने बोला एफ वन वालों जो उन्होंने भी किया था, एफ वन बोला कि ना तो ये अपने इस पेरेंट से रिजेंबल कर रहा है, ना तो अपने इस पेरेंट से रिजेंबल कर रहा है, ये तो इनका इंटरमीडिएट कलर ही आ गया है। अब क्या इन्होंने सोचा एफ टू करा लेते हैं तो शायद कुछ चेंज हो जाए। एफ टू कैसे कराया? Capital R small R capital R small R का सेल्फ करा करके, तो यहाँ से दो टाइप ऑफ गैमीट बना कैपिटल आर स्मॉल आर, यहाँ से भी दो टाइप ऑफ गैमीट बना capital R small R, cross करा दो पनेट स्क्वायर बना लो, तुम्हारी एनसीईआरटी में ही बना हुआ है। Capital R capital R, capital R small R, capital R small R, small R small R. Capital R capital आपको क्या देगा? रेड कलर देगा। ये इसने फिर से पिंक कलर दिया, इसने फिर से पिंक कलर दिया, और ये क्या आया आपका? वाइट आया। तो अगर आप देखो तो यहाँ पर फिनोटिपिक रेशियो भी one is to two is to one आ रही है और जीनोटिपिक रेशियो भी one is to two is to one आ रही है। एक रेड, दो पिंक, एक वाइट, एक कैपिटल आर कैपिटल आर, दो capital R small R, small R small R. तो इस केस में लॉ ऑफ डोमिनेंस चलती बेटा तो थ्री इज टू वन आता फिनोटाइप और genotype one is to two is to one आता, वैसा ही जैसा मेंडल जी ने ऑब्जर्व किया था मोनोहाइब्रिड क्रॉस में। बट यहाँ पर मोनोहाइब्रिड का क्रॉस वाला रिजल्ट नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि लॉ ऑफ डोमिनेंस कंप्लीटली चली ही नहीं, इसीलिए तो इसको इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहते हैं। ठीक है, दूसरा था एग्जाम्पल प्लियोट्रॉपी। प्लियोट्रॉपी क्या होता है बेटा? अकॉर्डिंग टू मेंडल, मेंडल कहते थे एक जीन एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल करना चाहिए, बट यहाँ पर हमने देखा एक जीन होता है दैट इज बी जीन। इस बी जीन का काम होता है बेटा स्टार्च को सिंथेसाइज करना। अगर ये स्टार्च सिंथेसिस अच्छे से हो रही है तब हम देखते हैं जो शेप आती है वो राउंड आएगा, और अगर स्टार्च सिंथेसिस अच्छी से नहीं होगी तो सीड की शेप क्या आएगी? रिंकल्ड आएगी। तो और जो चीज़ ऑब्जर्व की गई कि स्टार्च सिंथेसिस प्रॉपर होगा तो सीड की शेप बड़ी आएगी और स्टार्च सिंथेसिस प्रॉपर नहीं होगी तो सीड की साइज छोटी आएगी। दैट मीन्स यहाँ पर ये जो स्टार्च सिंथेसिस है ये सीड शेप को भी डिटरमाइन कर रही है और सीड के कलर को भी डिटरमाइन कर रही है। दैट मीन्स ये एक ही बी जीन है जो शेप और कलर दोनों को कंट्रोल कर रहा है। That this means that this gene is a pleiotropic gene, और इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? प्लियोट्रॉपी। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बेटा एग्जाम्पल के तौर पर कि अगर capital P capital D B homozygous में है तो सीड क्या आ रही थी? राउंड। अगर कैपिटल बी स्मॉल बी भी है तो भी राउंड आ रही थी, लॉ ऑफ डोमिनेंस चल रहा था। स्मॉल बी स्मॉल बी है तो सीड आ रही थी रिंकल्ड। तो यहाँ पर देखो आप किस तरीके से ये जो बी जीन है ये शेप को कंट्रोल कर रहा है। सिमिलरली जब उन्होंने दूसरा कैरेक्टर देखा तो कैपिटल बी कैपिटल बी अगर दो बार है, दो बार डोमिनेंट जीन है तो सीड की जो साइज आ रही थी वो बड़ी आ रही थी। एक ही बार कैपिटल बी जीन है अपने हेट्रोजाइगस या इम्प्योर फॉर्म में तो सीड की जो साइज मीडियम आ रही थी।
और स्मॉल बी स्मॉल बी था तो सीड की साइज स्मॉल आ रही थी। तो यहाँ पर कैपिटल बी जीन ने क्या कंट्रोल किया है, साइज। तो एक जीन जब दो कैरेक्टर या दो फिनोटाइप को कंट्रोल करता है इसको प्लियोट्रॉपी कहते हैं और ऐसे जीन को प्लियोट्रॉपिक कहते हैं। तो यहाँ पर देखो लॉ ऑफ डोमिनेंस कंप्लीटली नहीं चला। अगर यहाँ पर लॉ ऑफ डोमिनेंस चलता तो साइज मीडियम नहीं लार्ज आनी चाहिए थी। That means ये जो सीड साइज का एग्जाम्पल है ये भी इनकम्प्लीट डोमिनेंस है, because dominance पूरी तरीके से चली ही नहीं। ठीक है, ये अकेला इनकम्प्लीट का भी है और इन दोनों को ले लो तो ये प्लियोट्रॉपी का एग्जाम्पल है। फिर नेक्स्ट है को डोमिनेंस। को डोमिनेंस का मतलब है, को का मतलब साथ साथ। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बेटा A B O blood grouping. A B O में ओ वाला नहीं, ओ तो रिसेसिव होता है, लेकिन ये जो ए बी ब्लड ग्रुप है ये दोनों ही एलील्स आई ए और आई बी अगर एक साथ प्रेजेंट होते हैं तो both alleles are expressed are expressed independently. और जब दोनों अलील्स एक साथ एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, क्यों कर पा रहे हैं? ये बोला भैया मेरी चलेगी क्योंकि डोमिनेंट है, ये बोला भैया मेरी चलेगी, दोनों डोमिनेंट है। जब दो डोमिनेंट अलील साथ में प्रेजेंट होते हैं तो दोनों की चलती है, उस फिनोमिना को कोडोमिनेंस कहते हैं। और ए बी ब्लड ग्रुप इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। तो ऐसे कुछ केसेस हैं जहां पर देखो लॉ ऑफ डोमिनेंस नहीं चली, कहीं कहीं पर मेंडल जी का कॉन्सेप्ट नहीं चला। मेंडल जी कहते थे एक जीन एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल करना चाहिए, बट ये जीन दो कैरेक्टर को कंट्रोल कर रहा है, शेप और साइज को। तो बहुत सारी जगह ऐसी थी जहां मेंडल जी का कंसेप्ट नहीं चला था, या आप कह सकते हो जहां पर law of dominance fully applicable नहीं था। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन हर जगह एप्लीकेबल होता है विदाउट एनी एक्सेप्शन। फिर जो तीसरा लॉ है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, वो इस केस में लिंकेज के केस में एप्लीकेबल नहीं होता है। कैसे देख लो, लिंकेज को हम डिफाइन कैसे करते हैं बेटा? ये लिंकेज वर्ड मेंडल जी ने नहीं, मॉर्गन जी ने बताई थी। मेंडल जी को शायद लिंकेज के बारे में आइडिया ही नहीं था। अगर आइडिया होता तो वो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट दे ही नहीं पाते। कैसे दे पाते, है ना, उनको लिंकेज के बारे में पता चल जाता। तो जो लिंकेज मॉर्गन जी ने डिफाइन की थी, and he defined linkage as, linkage as physical association, physical association of two genes. इसका क्या मतलब है, मैंने आपको बताया ना कि अगर एक ही क्रोमोसोम है, फॉर एग्जाम्पल क्रोमोसोम 1 और इस क्रोमोसोम वन पर बेटा जीन एक्स भी मौजूद है, ठीक है, जीन वाई भी मौजूद है और जीन जेड भी मौजूद है। ये तीनों जीन सेम क्रोमोसोम पर हैं। अगर कोई भी जीन सेम क्रोमोसोम पर होती है, ऐसे जीन को हम क्या बोलते हैं बेटा? ऐसे जीन को हम क्या बोलेंगे? X, Y and Z genes are linked genes. और लिंक्ड जीन्स के केस में बेटा law of, law of independent assortment, independent assortment applicable नहीं होती है। क्रॉस मतलब एप्लीकेबल नहीं होती है। और ये जो एसोसिएशन है कि ये दो जीन्स देखो कितने पास पास है, कितना प्यार है बेटा, है ना, कितने ज़्यादा एसोसिएटेड है फिजिकली। क्यों इतने ज़्यादा एसोसिएटेड है? क्योंकि सेम क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है। इसको हम क्या कहेंगे? इनके बीच में एसोसिएशन कितना है, प्यार कितना है, that is linkage. अब ये जितने पास पास होंगे उतना क्लोज एसोसिएशन होगा। जैसे ये वाला इससे कितना दूर है, लूजली एसोसिएटेड है, एसोसिएटेड तो है, क्यों एसोसिएटेड है? क्रोम, क्रोमोसोम नंबर सेम है। क्रोमोसोम नंबर सेम होगा तो एसोसिएशन तो होगी, लिंकेज तो होगी, बट वो लिंकेज कितनी गहरी है, कितनी स्ट्रांग है या ठीक ठाक लिंकेज है, ये कौन डिसाइड करता है? डिस्टेंस। ये कौन डिसाइड करता है? डिस्टेंस। अगर डिस्टेंस ज्यादा है, जैसे देखो इस वाले में और इस वाले में डिस्टेंस ज्यादा है, डिस्टेंस ज्यादा होने की वजह से दूरी ज्यादा हो गई, दूरी ज्यादा प्यार कम, ठीक है, प्यार मतलब लिंकेज, डिस्टेंस ज्यादा लिंकेज कम। अब यहां पर देखो एक्स और वाई में पास पास हैं, क्लोजली एसोसिएटेड हैं, तो डिस्टेंस कम लिंकेज मोर, ठीक है। ऊपर एरो बना रहे हैं वो मोर के लिए है, नीचे एरो बना रहे हैं वो लेस के लिए है, ठीक है। तो लिंकेज किस पे एसोसिएटेड बेटा? डिस्टेंस पर एसोसिएटेड। डिस्टेंस अगर ज्यादा होगा तो लिंकेज कम होगा, ठीक है, और अगर डिस्टेंस कम होगा, क्लोज एसोसिएशन होगा, क्लोज एसोसिएशन को हम डिफाइन करते हैं लिंकेज, ठीक है। रिकॉम्बिनेशन तो आपको पता है, जो मम्मी पापा से अलग हो, नॉन पेरेंटल कॉम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं बेटा? रिकॉम्बिनेंस। और ये नॉन पेरेंटल कॉम्बिनेशन कैसे बनता है? Non parental combination is the result of crossing over, result of crossing over, या आप उसको क्या कहोगे? रिकॉम्बिनेशन। इसीलिए क्योंकि रिकॉम्बिनेशन का रिजल्ट है, इनको रिकॉम्बिनेंस कहा जाता है।
अब लिंकेज को प्रूव करने के लिए कि लिंकेज नाम की चीज़ एग्जिस्ट करती है, जो पिक्चर में आए थे वो थे मॉर्गन। मॉर्गन ने डायहाइब्रिड क्रॉस परफॉर्म किया था लिंकेज के बारे में एक्सप्लेन करने के लिए। डायहाइब्रिड क्रॉस किस पे परफॉर्म किया था? ऑन ड्रोसोफिला। किस पे बेटा? ड्रोसोफिला। ड्रोसोफिला के तीन कैरेक्टर्स पर इन्होंने स्टडी किया था। एक था बॉडी कलर, एक था आई कलर, एक था विंग साइज। और ये तीनों कैरेक्टर्स किस पे प्रेजेंट थे बेटा? Genes for three characters present on X chromosome. तो ऐसे जीन जो एक्स क्रोमोसोम पर ही सिर्फ मिलते हैं उनको हम क्या बोलते हैं बेटा? उनको हम क्या बोलते हैं? X linked genes. X क्या है? क्रोमोसोम है। कैसा क्रोमोसोम है? सेक्स क्रोमोसोम है, तो इसको सेक्स लिंक्ड जीन्स कहा जाता है। ड्रोसोफिला एक मेल ड्रोसोफिला होगा और एक फीमेल ड्रोसोफिला होगा, है ना। तो जो मेल ड्रोसोफिला होता है बेटा, उसके पास दो अलग-अलग प्रकार के क्रोमोसोम होते हैं, X Y, this is male Drosophila, ठीक है। जो फीमेल ड्रोसोफिला होती है वो बिल्कुल हमारे जैसा सेक्स डिटर्मिनेशन शो करती है, दिस इज फीमेल। उनके पास दोनों क्रोमोसोम सेम होते हैं। तो ऐसे सेक्स क्रोमोसोम जहां पर जैसे हमारा एक्स एक्स है, हम भी होमोमॉर्फिक हैं, ठीक है, जहां पर दोनों क्रोमोसोम सेक्स क्रोमोसोम सेम होते हैं उसको होमोमॉर्फिक कहते हैं, और जहां पर दोनों सेक्स क्रोमोसोम अलग-अलग होते हैं उसको हेटेरोमॉर्फिक कहते हैं, ठीक है। इन्होंने अब एक ऐसा मेल चुना, ये क्रॉस एनसीईआरटी में है, हम ये वाला क्रॉस का एग्जाम्पल लेते हैं बेटा, जैसा ये क्रॉस कराया गया है वैसे ही ये क्रॉस भी कराया गया था। तो इन्होंने तीन कैरेक्टर्स चुने थे, दो दो कैरेक्टर्स का लेते गए और डायहाइब्रिड क्रॉस कराते गए। जैसे सबसे पहला क्रॉस उन्होंने कराया था बॉडी कलर और आई कलर के बीच में। हर कैरेक्टर का आपको पता है ट्रेट्स होते हैं डोमिनेंट रिसेसिव। बॉडी कलर का जो डोमिनेंट था वो ब्राउन बॉडी था। लिखते कैसे हैं? वाई प्लस से। प्लस अगर आपको दिख रहा है समझ जाओगे वो डोमिनेंट एलील है। किसके ऊपर डोमिनेंट था? येलो बॉडी के ऊपर। आई कलर के लिए क्या डोमिनेंट है? रेड आई। किसके ऊपर? व्हाइट आई के ऊपर। रेड आई को कैसे लिखेंगे? डब्ल्यू प्लस से। व्हाइट आई को कैसे लिखेंगे? डब्ल्यू से। तो इन्होंने दो कैरेक्टर्स को कंबाइन किया, ठीक है, और डायहाइब्रिड क्रॉस परफॉर्म किया। तो इन्होंने मॉर्गन जी ने क्या लिखा था बेटा, जो फीमेल चुनी थी वो फीमेल रेसेसिव प्रकार की चुनी थी, मतलब ऐसा फ्रूट फ्लाई, ड्रोसोफिला क्या होता है बेटा, फ्रूट फ्लाई, वो छोटी छोटी मक्खियां जो फ्रूट के अराउंड मंडराते हुए नजर आ जाती हैं, छिलके के ऊपर भी देखा होगा, that is fruit fly. Fruit fly पे ही काम क्यों किया था, इसका भी रीज़न है कि एक तो मेल और फीमेल को इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हो। मेल वाली जो मक्खी होती है वो साइज में छोटी होती है as compare to the female. Female के पास बाहर से ही एग लेइंग स्ट्रक्चर होता है जो आसानी से दिख जाता है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं। इनकी भी लाइफ साइकिल बहुत कम टाइम की होती है, दो वीक्स के अंदर ही अंदर अपना काम तमाम करके खूब सारे बच्चे प्रोड्यूस करके निकल लेते हैं। बच्चे बहुत सारे बनते हैं एक ही सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, एक ही मेटिंग में। तो ये सारी वजह होती है बेटा इन पर स्टडी करने का। तो इन्होंने फीमेल ऐसी चुनी जो रेसेसिव थी अपने बॉडी कलर और आई कलर के लिए। तो रेसेसिव बॉडी कलर क्या था, येलो, और रेसेसिव आई कलर क्या था, वाइट। इन्होंने मेल ऐसा चुना जो डोमिनेंट था बॉडी कलर के लिए भी और आई कलर के लिए भी। तो डोमिनेंट बॉडी कलर क्या होता है बेटा, ब्राउन। तो ब्राउन के लिए देखो अलील क्या लिया है, वाई प्लस, ठीक है। रेसेसिव आई कलर क्या, सॉरी डोमिनेंट आई कलर क्या होता है, रेड। रेड के लिए उन्होंने देखो अलील लिख दिया है वाई प्लस डब्ल्यू प्लस। तो male Y plus W plus वाला चुना और फीमेल वाई डब्ल्यू वाली चुनी है क्योंकि येलो और वाइट आई वाली है। अब यहां से गेमीट बनाओ, ये एक्स क्रोमोसोम, ये भी एक्स क्रोमोसोम, ये एक एक्स क्रोमोसोम है और एक ये वाई क्रोमोसोम है। वाई क्रोमोसोम में हल्का सा ऐसे हुक प्रेजेंट होता है। अब यहां से दो टाइप ऑफ स्पर्म मिलेंगे इस मक्खी के, एक मिलेगा एक्स टाइप जिसपे वाई प्लस डब्ल्यू प्लस है और एक मिलेगा वाई टाइप। वाई क्रोमोसोम पर कोई एलील क्यों नहीं बना हुआ है? क्योंकि मैंने अभी आपको लिखवाया था ना, इन कैरेक्टर्स के जो जीन प्रेजेंट होते हैं वो सिर्फ एक्स क्रोमोसोम है, ये जीन्स एक्स लिंक्ड होते हैं सिर्फ, इसलिए एक्स क्रोमोसोम पर ही मिलेंगे। यहां से एक टाइप ऑफ ओवा बनेगा इसका, दैट इज एक्स टाइप. ये वाला जो ओवा है इसको स्पर्म से फ्यूज कर लो, एक लड़की बनने के चांस आएंगे, एक लड़के बनने के चांस आएंगे। लड़की कैसी आएगी, वाइल्ड टाइप, ठीक है, अगर ये वाला इससे फ्यूज कर गया, और अगर जो लड़का आएगा अगर ये वाला ओवा इससे फ्यूज कर गई तो देख लो ऐसा आएगा, येलो एंड वाइट। जो डोमिनेंट आता है उसको वाइल्ड टाइप कहा जाता है। अब आप देखो पहले डोमिनेंट हमने कौन लिया था, मेल, अब कौन डोमिनेंट आई है, फीमेल। तो जब मेल से कैरेक्टर्स ऑपोजिट सेक्स में ट्रांसफर होते हैं, फादर के ट्रेट्स उनके कहते हैं बच्चे, बच्चे कहते हैं पापा की परी, है ना, उनके डॉटर में ट्रांसफर होते हैं। ऑपोजिट सेक्स में जब भी ट्रांसफर होता है इसको क्रिस क्रॉस inheritance कहते हैं। ज्यादातर क्रिस क्रॉस inheritance वहां पर दिखता है जहां पर एक्स लिंक्ड जीन्स प्रेजेंट हो। एक्स लिंक्ड inheritance जहां जहां पर होगी वहां पर आपको फादर से डॉटर ऑपोजिट सेक्स या मदर से बेटे में ट्रेट जाता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। अब एफ वन आया वाइल्ड टाइप, ये आ गया। अब इनकी करा दो सेल्फिंग, सेल्फिंग कराओगे ये कॉम्बिनेशंस मिलेंगे। इनका मतलब ये नहीं कि आठ ही मक्खियां आएंगी, बहुत सारी मक्खियां आ सकती हैं बेटा, बट इन्हीं टाइप्स की आएंगी। ये वाले सारे के सारे पेरेंटल टाइप आएंगे। क्यों? क्योंकि देखो हमने पेरेंट लिया था ना येलो और वाइट, ठीक है, येलो और वाइट, और दो, दो आ रहे हैं वाइल्ड टाइप, वाइल्ड टाइप। तो ये जो कॉम्बिनेशन आ रहा है बेटा, ये चार के चार पेरेंट से मिलते हैं, इसलिए इसको पेरेंटल टाइप बोलते हैं। ये जो आ रहे हैं ये हम पेरेंट जैसे नहीं हैं, तो जो पेरेंट जैसे नहीं होते हैं वो रिकॉम्बिनेंट्स होते हैं। तो पेरेंट के कितने आने के चांसेस हैं? 98.7%। रिकॉम्बिनेंट आने के चांसेस कितने हैं? 1.3%। किसी भी क्रॉस में बेटा देखो, अगर कोई लिंकेज नहीं होती, अगर कोई लिंकेज नहीं होती है बेटा, तो पेरेंट रिकॉम्बिनेंट्स के बराबर आते हैं। अगर परसेंटेज बराबर हो समझ जाओ कि कोई लिंकेज नहीं है। अगर लिंकेज प्रेजेंट होती है, अगर लिंकेज प्रेजेंट है तो पेरेंटल परसेंटेज हमेशा बहुत ज़्यादा आता है, रिकॉम्बिनेंट परसेंटेज हमेशा लेस आता है। दूसरा चीज़, अगर पेरेंट हमेशा 50% से ज़्यादा बन रहे हैं और रिकॉम्बिनेशन 50% से कम बन रहा है, ये भी इस बात का सबूत है कि लिंकेज है, लिंक जीन्स हैं। अब रिकॉम्बिनेंट का परसेंटेज बहुत कम आना, जैसे यहां पर आया 1.3%, जब उन्होंने दूसरा क्रॉस कराया किसके किसके बीच में, आई कलर और विंग साइज के बीच में, तो उन्होंने देखा कि पेरेंटल 62.8 बना, रिकॉम्बिनेंट 37.2 बना। दोनों ही केस में देखो बेटा, दोनों ही केस में देखो, चाहे क्रॉस ए जो बॉडी कलर और आई कलर के बीच में था, या चाहे क्रॉस बी जो आई कलर और विंग साइज के बीच में था, दोनों ही केस में आपको पेरेंटल 50% से ज़्यादा मिल रहा है। इसमें देखो 98.7% और इसमें देखो 62.8%। तो ये इस बात का सबूत है कि लिंकेज तो एग्जिस्ट करती है। कैसे? क्योंकि जब भी पेरेंट बहुत ज़्यादा बने, बहुत ज़्यादा मतलब कितना ज़्यादा, 50% से ज़्यादा बने, तो समझ जाना चाहिए लिंकेज है। अब वो लिंकेज है ये आपने बता लिया। जब रिकॉम्बिनेंट इतना कम बन रहा है, देखो दोनों ही केस में 50% से कम बन रहा है, that means linkage है, ठीक है। कहीं कहीं पर इतना कम रिकॉम्बिनेंट क्यों आ रहा है और कहीं कहीं पर कंपैरेटिवली रिकॉम्बिनेंट इतने ज्यादा क्यों आ रहे हैं? अगर बॉडी कलर वाला जो जीन है और आई कलर वाला जो जीन है उनके बीच में क्रॉस कराया, क्रॉस कराने के बाद रिकॉम्बिनेंट्स इतने कम मिल रहे हैं, इसका मतलब ये है कि ये जो जीन्स हैं ये बहुत पास-पास हैं, दे आर क्लोजली एसोसिएटेड, बहुत पास-पास हैं बेटा। बहुत पास-पास होने की वजह से लिंकेज बहुत तगड़ी है, बहुत अटूट प्यार है, लिंकेज बहुत तगड़ी है, बहुत गहरी है। लिंकेज बहुत गहरी होने की वजह से क्रॉसिंग ओवर इनको अलग ही नहीं कर पाया, क्रॉसिंग ओवर इतने अच्छे से हो ही नहीं पाई, क्रॉसिंग ओवर अच्छे से नहीं हुई, दैट मींस रिकॉम्बिनेशन अच्छे से नहीं हुई, और रिकॉम्बिनेशन अच्छे से नहीं हुई मतलब रिकॉम्बिनेंट्स कम मिलेंगे। तो 1.3% ये दर्शाता है कि लिंकेज तो जरूर है, बट वो लिंकेज कैसी है, क्लोज वाली है, काफी तगड़ी लिंकेज है, और काफी तगड़ी लिंकेज है इसलिए रिकॉम्बिनेशन परसेंटेज कम है। यहां पर ज्यादा आने का मतलब है कि जो आई कलर का जीन है और जो विंग साइज का जीन है ये दोनों लूजली लिंक्ड हैं। लिंक्ड तो हैं क्योंकि सेम क्रोमोसोम पर मौजूद हैं, बट दूरी काफी ज्यादा है, दूरी ज्यादा प्यार कम, दूरी ज्यादा लिंकेज कम, मस्त क्रॉसिंग ओवर हुआ, मस्त क्रॉसिंग ओवर होने की वजह से मस्त रिकॉम्बिनेंट्स मिले, और जब रिकॉम्बिनेंट का परसेंटेज देखा गया, बच्चे काउंट किए, उन बच्चों में रिकॉम्बिनेंट जितना आएगा out of the total number of offspring into 100, तो परसेंटेज ज्यादा मिला। ठीक है, तो हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं। ये देखो, ये एक्स क्रोमोसोम है, इसी क्रोमोसोम पर उन तीनों कैरेक्टर्स के जीन है। जो आई कलर वाला जीन है, बॉडी कलर वाला जो जीन है और जो आई कलर वाला जीन है वो पास पास है, इसीलिए परसेंटेज बहुत कम आया 1.3%। जो आई कलर और जो विंग साइज वाला जीन है वो देखो कितने दूर दूर है, दूर दूर होने की वजह से लिंकेज इतनी गहरी थी नहीं, तो जब क्रॉसिंग ओवर हुई, क्रॉसिंग ओवर मस्त हुई क्योंकि डिस्टेंस ज़्यादा था, क्रॉसिंग ओवर मस्त होने से रिकॉम्बिनेंट परसेंटेज भी ज़्यादा मिला, कितना मिला 37.2%। और इन्हीं रिकॉम्बिनेंट परसेंटेज का इस्तेमाल करके बेटा मॉर्गन जी के एक स्टूडेंट थे स्टूटवेंट, इन्होंने एक क्रोमोसोम पर दो जीन्स के बीच में कितनी दूरी है ये नाप दी थी। ठीक है, गूगल मैप करता है ना, ये स्टूटवेंट जी ने कर दिया था, इसको बोलते हैं जीन मैपिंग या क्रोमोसोमल मैपिंग। ठीक है, इन्होंने क्या बोला, अगर 1.3% आ रहा है इन दोनों जीन्स के बीच में तो डिस्टेंस होगा 1.3 सेंटीमॉर्गन। ठीक है, अगर इन दोनों जीन्स के बीच में डिस्टेंस आ रहा है 37.2% तो उन्होंने बोला डिस्टेंस होगा 37.2 सेंटीमॉर्गन। इसी परसेंटेज ऑफ रिकॉम्बिनेंट्स का इस्तेमाल करके उन्होंने दो जीन्स के बीच की डिस्टेंस को नाप दी थी, पोजीशन कर दी थी, इसको बोलते हैं क्रोमोसोमल मैपिंग।
जब यूकैरियोटिक genetics बोलते हो तो सेंटी मॉर्गन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ड्रोसोफिला एक यूकैरियोट है तो जो हमने यूनिट लगाई है वो सेंटी मॉर्गन है। अगर किसी प्रोकैरियोट में बैक्टीरिया में तुम क्रोमोसोमल मैपिंग करोगे तो जो यूनिट लगाओगे वो होगा मैप यूनिट। तो ये फायदा होता है बेटा रिकॉम्बिनेंस का। अच्छा, कैसे पता चलेगा कंप्लीट लिंकेज है? इतने ज्यादा पास पास है कि लिंकेज ही नहीं हो रही है, मतलब इतने ज्यादा पास पर क्रॉसिंग ओवर ही नहीं हो रहा है। अगर कभी परसेंटेज रिकॉम्बिनेंट्स का जीरो मिले और परसेंटेज पेरेंटल कॉम्बिनेशन आने का हंड्रेड मिले, जब जब पेरेंटल कॉम्बिनेशन बच्चों में आने के, हर बच्चा जो बन रहा है वो पेरेंट से मिल रहा है, हंड्रेड परसेंट पेरेंटल कॉम्बिनेशन आ रहे हैं, कोई भी रिकॉम्बिनेंट बनने के चांसेस ही नहीं है, तो ये इस बात का सबूत है कि दो जीन्स कंप्लीटली लिंक्ड है। इतने ज़्यादा पास पास है बेटा कि वो किसी हालत में क्रॉसिंग ओवर में नहीं जा रहे हैं। तो ऐसे जीन्स को कंप्लीटली लिंक्ड जीन्स कहा जाता है और ऐसे लिंकेज को कंप्लीट लिंकेज कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद बेटा नेक्स्ट टॉपिक है सेक्स डिटर्मिनेशन। दो तरीके के आपने सेक्स डिटर्मिनेशन पढ़े, एक जहां पर मेल हेटेरोगैमेटिक हो। हेटेरोगैमेटिक का मतलब क्या है कि मेल यहां पर टू टाइप्स ऑफ गैमीट्स को प्रोड्यूस करेगा, और जहां पर मेल हेटेरोगैमेटिक होता है जो बच्चा आएगा उसका सेक्स मेल ही डिटरमाइन करेंगे। और एक केस होता है बेटा फीमेल हेटेरोगैमेटिक का, इसका मतलब है कि female will produce two types of gamete, और जहां पर बेटा फीमेल हेटेरोगैमेटिक होगी वहां पर जो आने वाला बच्चा है उसका सेक्स कौन डिटरमाइन करेगा? फीमेल। That means जो हेटेरोगैमेटिक होता है वो जेंडर डिसाइड करता है बच्चों का। मेल हेटेरोगैमेटिक में आप दो एग्जाम्पल पढ़ते हो, एक ग्रास हॉपर और एक ह्यूमंस। ग्रास हॉपर में मेल क्या है? एक्स नॉट, ठीक है, और फीमेल क्या होती है? X x. हमारे केस में क्या होता है बेटा ड्रोसोफिला और ह्यूमंस में एक्स वाई वाले क्या होते हैं? मेल, और एक्स एक्स वाले क्या होती हैं? फीमेल। तो आप देखो यहाँ पर एक टाइप ऑफ स्पर्म बनेगा एक्स और एक बनेगा जीरो वाला, एक यहाँ पर बनेगा एक्स टाइप और एक यहाँ बनेगा वाई टाइप, दो टाइप ऑफ स्पर्म। तो आप देखो स्पर्म बनेगा एक्स और ये वाला, ह्यूमंस में क्या बनेगा स्पर्म एक्स और वाई वाला। ये ए क्या है बेटा? ऑटोसोम। हमारे पास सिर्फ सेक्स क्रोमोसोम्स नहीं होते हैं, हमारे पास ऑटोसोम्स भी होते हैं, ठीक है। अगर किसी के पास 44 ऑटोसोम्स प्लस एक्स एक्स है तो वो फीमेल है, अगर किसी के पास 44 ऑटोसोम्स प्लस एक्स वाई है तो वो मेल है। तो ये ए ऑटोसोम दर्शा रहा है। मान लो, अ, जो बच्चा आया अगर वो ये वाला है ग्रासहॉपर में तो ये बच्चा क्या होगा? मेल, क्योंकि एक्स ओ है, ऑटोसोम तो दोनों में सेम होते हैं। अगर कोई बच्चा आ रहा है ए ए प्लस एक्स एक्स वाला तो ये बच्चा क्या होगा? फीमेल।
सेम ह्यूमंस में भी अगर कोई बच्चा ऐसा वाला आ रहा है एक्स वाई वाला तो वो होगा मेल, और कोई बच्चा ऐसा आ रहा है तो बच्चा क्या होगा, फीमेल। तो हमारे केस में फीमेल्स को ब्लेम किया जाता है हमारी सोसाइटी में, बट फीमेल्स का कोई रोल ही नहीं है। फीमेल्स तो बेटा एक ही टाइप का ओवा बना सकती हैं, ये वाला, और तो वो कोई टाइप का ओवा बना ही नहीं सकती। बट मेल्स कैसा स्पर्म बना सकते हैं बेटा, एक्स टाइप और एक वाई टाइप वाला स्पर्म। अगर एक्स वाला एक्स से फ्यूज कर गया तो लड़की तो आएगी, और अगर वाई वाला एक्स से फ्यूज कर गया तो लड़का आ जाएगा। तो एक्चुअली कौन डिसाइड कर रहा है, मेल का स्पर्म डिसाइड कर रहा है, मेल डिसाइड करते हैं। तो फीमेल्स का तो बेटा ब्लेमिंग तो होना ही नहीं चाहिए। वैसे भी बेटा इसके पीछे साइंस है, नोबडी शुड बी ब्लेम्ड। अब कौन सा वाला गैमेट किससे फ्यूज कर रहा है उस पर निर्धारित है ना कि सेक्स क्या आएगा बच्चे का। कोई अप, अपने मन से तो फ्यूजन करा नहीं रहा, फ्यूजन तो अपने आप अंदर सेल के अंदर हो रही है, समझ में आ रहा है ना। उसके बाद फीमेल हेटेरोगैमेटिक में बर्ड्स पढ़ते हैं। यहाँ पर देखो जेड डब्ल्यू फीमेल है, तो फीमेल दो टाइप ऑफ एग प्रोड्यूस करेगी, एक जेड वाला और एक डब्ल्यू वाला। मेल तो बेचारा जेड जेड होता है, एक ही टाइप ऑफ गैमीट प्रोड्यूस करेगा जेड वाला। अगर जेड वाला जेड से फ्यूज कर गया A A plus Z Z आ जाएगा, अगर ये वाला इससे फ्यूज कर गया जेड डब्ल्यू आ जाएगा। जेड डब्ल्यू आ गया तो फीमेल बर्ड आएगी, जेड जेड आ गया तो मेल बर्ड आएगा। हमारे सिलेबस में क्रोमोसोमल सेक्स डिटर्मिनेशन ही है। क्रोमोसोमल सेक्स डिटर्मिनेशन की नींव जो रखी थी वो किसने रखी थी बेटा, हेंके ने रखी थी। सबसे पहली बार इंसेक्ट में देखा था, तब जाकर के इनको पता चला था कि अच्छा हमारे पास सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं जो हमारे सेक्स डिटर्मिनेशन में हेल्प करते हैं। फिर स्टीवेंस और विल्सन अलग अलग साइंटिस्ट हैं, एक ने एक्स क्रोमोसोम के बारे में बताया और एक ने वाई क्रोमोसोम के बारे में बताया, और हमें कुछ क्रोमोसोमल सेक्स मतलब सेक्स क्रोमोसोम्स पता चले जो सेक्स डिटर्मिनेशन में हेल्प करते हैं। ठीक है, ये टाइप है जो आपको पढ़ना है। उसके बाद हनी बी में बेटा अगर हनी बी हैप्लॉयड आ रही है बच्चा तो वो मेल होगा, और अगर बच्चा डिप्लॉयड आ रहा है तो वो फीमेल होगा। तो इसको बोलते हैं हैप्लोडिप्लॉइडी, इस फिनोमिना को बोलते हैं हैप्लोडिप्लॉइड। तो हनी बी में अलग प्रकार का सेक्स डिटर्मिनेशन चलता है बाय द नेम हैप्लोडिप्लॉइडी। इसमें देखो फीमेल बत्तीस है, टू एन है ये। फीमेल फिर करेगी मियोसिस, बनाएगी एग, सोलह सोलह वाले एग बन गए। मेल मियोसिस, क्योंकि मेल होता है हैप्लॉइड तो मेल मियोसिस तो कर ही नहीं सकता। मेल जब भी स्पर्म बनाएगा, ये स्पर्म है, ठीक है, तो ये माइटोसिस के थ्रू ही बना सकता है। और अगर ये स्पर्म इससे फ्यूज कर गया तो टू एन कंडीशन आ गई, मतलब ये जो बच्चा है बेटा वो फीमेल आएगा, ये फीमेल मधुमक्खी होगी। अगर इस फीमेल मधुमक्खी को रॉयल रॉयल जेली खिलाओगे तो क्वीन में बदल जाएगी। सौतेला व्यवहार करके इसको सिर्फ खाने के लिए ब्रेड का टुकड़ा दोगे, जो बी ब्रेड होता है, तो वो वर्कर बी में कन्वर्ट हो जाएगी। वर्कर बी और हनी क्वीन दोनों ही फीमेल हैं, बस फ़र्क ये है कि क्वीन फर्टाइल होती है, वर्कर भी स्टेराइल होती है, बट दोनों ही डिप्लॉयड होते हैं क्योंकि उसको बनाने के लिए स्पर्म और ये दोनों का प्रयोग हुआ है। जो फीमेल होती है ना, उसका एग बेटा बिना फर्टिलाइजेशन के किसमें कन्वर्ट हो जाता है, मेल में। तो ये मेल इसीलिए क्या होते हैं, हैप्लॉइड, और फीमेल हमेशा फर्टिलाइजेशन से बनती है तो डिप्लॉयड। तो इस मेल का बेटा कोई पापा है ही नहीं, क्योंकि पापा के सेल से तो बना ही नहीं, ये सीधा अपनी मम्मी से ही बन गया है। इसीलिए एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि जो मेल हनी हनी भी होता है उनके कोई फादर नहीं होते और इनका कभी बच्चा भी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि बच्चा किससे बन जा रहा है बेटा, फीमेल ही बना दे रही है, इनके सन्स थोड़ी हो सकते हैं। बट जो मेल हनी भी होता है उसके नाना जी ज़रूर होंगे, ग्रैंडफादर, क्योंकि मम्मी हमेशा स्पर्म से बनेगी। स्पर्म कहाँ से आएगा, मम्मी के पापा से, ठीक है। तो मम्मी के पापा नाना जी हो गए, एनसीईआरटी उसको ग्रैंडफादर कहती है, ठीक है। उसके बाद म्यूटेशन क्या होता है बेटा, कोई भी जेनेटिक मटेरियल में कभी सडन डिसकंटिन्यूअस variation आ जाए जिससे हमारा जीनोटाइप फिनोटाइप दोनों बदल जाए, उसको म्यूटेशन कहते हैं। ऐसा लगता है कि सिर्फ रिकॉम्बिनेशन की वजह से थोड़ा सा अलग टाइप आ सकता है, बट नहीं, रिकॉम्बिनेशन variation के अलावा म्यूटेशन भी बेटा हमारे डीएनए में variation ला सकता है। म्यूटेशन आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा कोविड के दौरान, because Covid के जो इतने स्ट्रेन्स आप आए वो म्यूटेशन के वजह से ही थे। कभी आप अल्फा, कभी डेल्टा, कभी ओमिक्रॉन, तो ऐसा क्या हो रहा था? और बार बार न्यूज़ चैनल वाले कहते थे कि म्यूटेशन हो गई, म्यूटेशन हो गई। तो म्यूटेशन क्या होता है बेटा, जेनेटिक मटेरियल में चेंज आना, ठीक है। अब जेनेटिक मटेरियल तो हमारे पास भी है मैम, डीएनए हमारे में क्यों नहीं म्यूटेशन होता? कोविड के पास बेटा आरएनए जेनेटिक मटेरियल था। आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे आरएनए जल्दी म्यूटेट कर जाते हैं, डीएनए इतने जल्दी म्यूटेट नहीं करते क्योंकि ज़्यादा स्टेबल होते हैं। क्योंकि कोविड नाइन्टीन में आरएनए था इसलिए म्यूटेशन बहुत फास्ट हुआ है, ठीक है। अगर जीन म्यूटेशन सिर्फ एक सिंगल बेस पेयर में हो, एक ही जगह पर एक ही नाइट्रोजन बेस में जब फर्क आता है उसको हम पॉइंट म्यूटेशन कहते हैं, जिसका एग्जाम्पल सिकल सेल एनीमिया है। इसके बाद है बेटा genetic disorders. Genetic disorder Mendelian disorder होते हैं। जब सिंगल जीन में प्रॉब्लम आए तो उसको हम क्या कहते हैं बेटा, मेंडेलियन डिसऑर्डर। और क्रोमोसोम के नंबर में प्रॉब्लम आए तो हम उसको कहते हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर को आप पेडिग्री के थ्रू नहीं पढ़ सकते, इन मेंडेलियन डिसऑर्डर को आप पेडिग्री के थ्रू पढ़ सकते हो because ये इनहेरिट होते हैं from one generation to the other, ठीक है। तो ये कुछ डिसऑर्डर्स हैं। Haemophilia, colour blindness. Colour blindness अब नई वाली एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, मैं एनसीईआरटी पीडीएफ देख रही थी तो उसमें कलर ब्लाइंड हटा ही दिया इन्होंने, ठीक है। Sickle cell anaemia, phenylketonuria, cystic fibrosis भी अब नई वाली एनसीईआरटी में नहीं है। थैलासीमिया भी अब नई वाली एनसीईआरटी में नहीं है, खुश हो जाओ। माइटोनिक डिस्ट्रॉफी का सिर्फ पेडिग्री दिया हुआ है। जो भी डिसऑर्डर्स होते हैं ना, it could be इधर रेसेसिव और डोमिनेंट। सिर्फ माइटोनिक डिस्ट्रॉफी डोमिनेंट है बेटा, बाकी सारे रेसेसिव है।
रेसेसिव का मतलब क्या होता है बेटा, ये तभी एक्सप्रेस हो पाएंगे जब इनको होमोजाइगस या प्योर फॉर्म मिले, अदरवाइज डिसऑर्डर्स, अ, इंडिविजुअल्स में देखने को नहीं मिलेगा। अगर वो डिसऑर्डर के जो जीन एक्स क्रोमोसोम पर होते हैं उसको एक्स लिंक्ड कहते हैं। तो हेमोफीलिया का जो जीन है खराब वाला एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट होता है, एक्स लिंक्ड। कलर ब्लाइंडनेस वाला भी एक्स पर होता है, X linked. Sickle cell, phenylketonuria, cystic, ये सारे जो डिसऑर्डर्स हैं इनके जो जीन्स होते हैं वो ऑटोसोम से प्रेजेंट होते हैं, इसलिए सारे के सारे ऑटोसोमल हैं, ठीक है, इन दोनों को छोड़ के क्योंकि ये दोनों सेक्स लिंक्ड हैं। तो जो जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है उसको मैं एक बार रीड करा देती हूँ एनसीईआरटी से। हेमोफीलिया क्या होता है बेटा, ये सेक्स लिंक बीमारी है। सेक्स लिंक बीमारी इसलिए because sex chromosome पर होती है। सेक्स क्रोमोसोम पे भी कौन से वाले क्रोमोसोम पर, एक्स क्रोमोसोम पर। रेसेसिव क्यों, because only get express in pure और होमोजाइगस फॉर्म। ये ट्रांसमिशन शो करती है unaffected carrier female to some of the male progeny. इनके जीनोटाइप्स अगर मैं आपको बताऊं, अगर लड़की एक्स एक्स है तो बिल्कुल नॉर्मल है, बट अगर लड़की एक्स क्रोमोसोम के पास, एक एक्स क्रोमोसोम के पास एच वाला अलील है, ये एच अलील क्या है बेटा, हेमोफिलिक है, हेमोफिलिक अलील, मतलब ये अलील रिस्पॉन्सिबल है होमोफीलिया के लिए, या आप कह सकते हो या डिजीज्ड अलील है, ठीक है। लेकिन ये अलील बेटा एक ही एक्स क्रोमोसोम पर है, दूसरे एक्स क्रोमोसोम पर नहीं है। ये अलील रेसेसिव होती है। रेसेसिव होने के लिए इसको जोड़ा चाहिए था, जोड़ा मतलब दोनों एक्स क्रोमोसोम पर होनी चाहिए, बट है क्या, नहीं। तो ये लड़की बिल्कुल नॉर्मल होगी, बट क्योंकि ये डिजीज्ड अलील को कैरी कर रही है एक one of the X chromosome पर, इसको क्या कहोगे, कैरियर कहोगे, या इसको आप क्या कहोगे, हेटेरोजाइगस। हेटेरोजाइगस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि दोनों एक्स क्रोमोसोम सेम बराबर के नहीं है, एक एक्स क्रोमोसोम पर ये वाला अलील है, दूसरे पर नहीं है। मेल के केस में बेटा एक्स वाई है तो नॉर्मल होगा जीनोटाइप, उसका फिनोटाइप नॉर्मल होगा, और अगर एक्स ई, सॉरी, एक्स एच वाई है, एक्स एच वाई है बेटा, इनके पास बेटा मेल के पास एक क्रोमोसोम पर ही अगर एच हो, ठीक है, वाई क्रोमोसोम पर तो एच हो ही नहीं सकता, क्यों, क्योंकि ये जो अलील है ये एक्स लिंक्ड है, ठीक है, तो वाई पर तो दिखेगा ही नहीं। मैंने आपको बताया था ना कि अगर कोई एक अलील सिर्फ एक्स क्रोमोसोम पर मिले, उसका दूसरा वर्जन दूसरे पर ना मिले, इस कंडीशन को हेमीजाइगस कहते हैं। तो मेल यहाँ पर क्या है बेटा, यहाँ पर मेल हेमीजाइगस है, और बेचारे मेल अगर एक एक्स भी उनका खराब है ना, खराब मतलब अगर एक एक्स क्रोमोसोम पे भी डिजीज अलील है, तो ये बेचारे क्या आते हैं, बीमार, ये क्या हो जाएंगे, हेमोफिलिक।
यहाँ पर कैरियर का कॉन्सेप्ट मेल के केस में नहीं है, क्योंकि मेल के पास दो अलग अलग क्रोमोसोम होते हैं। सिर्फ कैरियर कैरियर का कॉन्सेप्ट फीमेल के पास होता है। मतलब मैम यहाँ पर फीमेल कभी बीमार आएंगी नहीं? आएंगी बेटा, बट एक ही शर्त है, इनके दोनों एक्स पर क्या होना चाहिए, ये। तब ये होमोजाइगस हो गया, रेसेसिव कंडीशन होमोजाइगस है, तब जाकर के ये फीमेल क्या होगी, हेमोफिलिक। लेकिन जितने भी एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होते हैं ना बेटा, उसमें फीमेल बहुत रेयर चांसेस होती हैं कि वो बीमार आए, ठीक है। क्यों? क्योंकि फीमेल को बीमार होने के लिए मम्मी को एटलीस्ट कैरियर होना चाहिए और पापा को बीमार होना चाहिए, तब जाके पापा का ये वाला स्पर्म बनता है अगर, और मम्मी का ये वाला अगर ओवा बनता है, ऐसे स्पर्म और ऐसे ओवा का फ्यूजन होगा, तब ये जीनोटाइप आएगा, तब वो जाकर के बीमार आएगी। इसीलिए कहते हैं जो एक्स लिंक बीमारी होती है जैसे कि हेमोफीलिया, वो लड़कों में ज़्यादा दिखती हैं फ्रीक्वेंसी में ना population rather than in females. ये खानदानी बीमारी है, आपने सुना होगा क्वीन विक्टोरिया के फैमिली में चलती है, ठीक है। तभी तो वहाँ तुमने क्वीन का ही राज देखा है, किंग का देखा ही नहीं। मेल्स हेमोफिलिक मर जाएंगे, कट लगता ही। ब्लीडर डिजीज कहते हैं, खून रुकता ही नहीं है, एक्सेसिव ब्लीडिंग से बंदे की ही मौत हो जाएगी, है ना। तो किंग गया तो प्र-, तो एम्पायर गया, है ना। तो तुमने कभी सोचा नहीं कि उस ज़माने में जहाँ पर पेट्रियार्कल सोसाइटी था, क्यों क्वीन का ज़माना था? सोचो सोचो, ठीक है। तो क्यों नहीं खून रुकता बेटा? क्योंकि खून जम जाता है ना, आपने देखा होगा ऐसे केसेस में खून जमता ही नहीं है, क्योंकि इनमें क्लॉटिंग फैक्टर एब्सेंट होते हैं। और क्यों एब्सेंट होते हैं? Because खराब एलील मौजूद है, ठीक है। तो देखो इस डिजीज़ में एक सिंगल प्रोटीन होता है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है कैस्केड ऑफ प्रोटीन्स के लिए, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है ब्लड की क्लॉटिंग कराने के लिए। अब क्योंकि वो प्रोटीन डिफेक्टिव होता है, तो इस अफेक्टेड इंडिविजुअल में अगर छोटा सा भी कट लग गया तो नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होगा। जो हेट्रोजाइगस फीमेल होती है उनको कैरियर बोलते हैं, लिखवा दिया है। वो ट्रांसमिट करेंगी अपने बच्चों में, ठीक है। मतलब ये जो फीमेल है इसका लड़का आएगा तो बीमार आएगा। ऑपोजिट सेक्स में ट्रेट गया ना, क्रिस क्रॉस inheritance. मैंने क्या बोला था, क्रिस क्रॉस inheritance आपको वहां देखने को मिलेगी जहां जहां भी एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर्स होंगे, एक्स लिंक्ड inheritance होगा, है ना। एक्स लिंक्ड है, देखो दिख रही है, ठीक है। उसके बाद फीमेल बहुत रेयर चांसेस होती है हेमोफिलिक हो, रीजन आपको ऑलरेडी बता दिया है। सिकल सेल एनीमिया बेटा एक ऑटोसोम लिंक्ड है, क्योंकि ऑटोसोम पर उसके जीन्स होते हैं, क्रोमोसोम 11 जो कि ऑटोसोम्स होता है। रेसेसिव मतलब होमोजाइगस फॉर्म में ही एक्सप्रेस होगा। तीन इसके जीनोटाइप हैं, अगर H B A H B A होगा तो वो बंदा बिल्कुल नॉर्मल होगा, नॉर्मल हेमोग्लोबिन प्रोड्यूस करेगा। अगर कोई बंदा H B A H B S है तो भी वो नॉर्मल ही होगा, कोडोमिनेंस चलती है।
और अगर H B S H B S है तब जाकर के बेटा वो अफेक्टेड होगा। अफेक्टेड का मतलब है उसकी आरबीसी कैसी होंगी, sickle cell. Sickle cell RBC से होता क्या है बेटा, ब्लड फ्लो रुक जाता है क्योंकि वो ब्लड की कैपिलरीज को जाम कर देते हैं। नॉर्मल अगर शेप हो बाई कनकेव का तो ब्लड के फ्लो में कोई प्रॉब्लम नहीं आती, बट सिकल सेल थोड़े लंबे लंबे इलोंगेटेड, वो चाँद टाइप के, ईद का चाँद नहीं होता उसके जैसे शेप होती है, तो वो नाली जो हमारी ब्लड कैपिलरीज है, नाली तो है बट फाइन कैपिलरीज होती हैं, वो उसमें जम जाती हैं। जमने की वजह से क्या होता है, क्लॉग, उसकी वजह से ब्लड फ्लो रुक जाता है, different parts of the body को ब्लड नहीं मिलता, पर्सन हो जाता है अनीमिक। अनीमिक का मतलब खून की कमी, हीमोग्लोबिन की कमी। और यहाँ पर खून की कमी किस लिए हो रही है, क्योंकि आरबीसी बन नहीं रहा या जो बन रहा है वो डिफेक्टिव शेप का बन रहा है। मैम आरबीसी तो बन रही है बट उसका शेप खराब है, मतलब ये क्वालिटेटिव डिसऑर्डर होती है। कैसी डिसऑर्डर है बेटा, ये क्वालिटेटिव डिसऑर्डर है। और ऐसे वाले तो बेटा पहले ही मर जाते हैं, ठीक है, ये लीथल जीन है, इसीलिए ये वाले तो आपको दिखेंगे नहीं पॉपुलेशन में। तो जो डिजीज़ फैल रही है वो नॉर्मल, इनको कैरियर बोलते हैं क्योंकि डिजीज्ड एलील को कैरी कर रही हैं। तो अगर हमारा मेल जो पेरेंट है वो H B A H B S हो और फीमेल भी अगर H B A H B S वाली हो और फीमेल का ये ओवा मेल केस वाले स्पर्म से फ्यूज़ कर जाए तो H B S H B S condition होगी और सिकल सेल आरबीसी बनेगा। ऐसा सिकल सेल बनता ही क्यों है बेटा, क्योंकि सिक्स्थ पोजीशन पर देखो one two three four five six, sixth position पर अगर नॉर्मल ग्लूटामिक एसिड बनेगा प्रोटीन की चेन में तो तो नॉर्मल बाइकनकेव आरबीसी मिलती है। बट अगर सिक्स पोजीशन पर देखो यहाँ पर क्या आ गया, वलीन, जब ग्लूटामिक एसिड रिप्लेस कर दिया जाए वलीन से at sixth position of polypeptide chain of haemoglobin. Haemoglobin की दो चेन होती है, अल्फा और बीटा। अगर बीटा चेन क्या है, पॉलीपेप्टाइड की चेन है, प्रोटीन की चेन है, प्रोटीन किसकी बनी होती है, अमीनो एसिड की, तो वो बीटा चेन का जो, अ, पेप्टाइड प्रोटीन चेन है उसके सिक्स पोजीशन पर ग्लूटामिक एसिड हो, ठीक ठाक काम चलता रहेगा, नॉर्मल आरबीसी बनेगी। अगर जैसे ही म्यूटेशन की वजह से वलीन आ गया तो क्या हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा, it will result in sickle cell. और सिकल सेल क्या करती है, सिकल सेल एनीमिया कॉज कर देती है, ठीक है। नेक्स्ट क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स हैं, तीन प्रकार के डिसऑर्डर्स होते हैं। एक है डाउन सिंड्रोम, यहाँ पर देखो बेटा इक्कीसवां क्रोमोसोम अपने तीन कॉपी में है। नॉर्मली हर क्रोमोसोम दो दो ही कॉपी में होना चाहिए because हमें डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म, अगर दो दो में होगा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बट यहाँ पर तीन कॉपी में है, तीन, इसलिए इसको ट्राइजोमी कहा जाता है। और वो भी कौन से क्रोमोसोम का, trisomy of twenty first, twenty first अपने दो की बजाय तीन कॉपी में है।
ट्वेंटी फर्स्ट क्या है? ऑटोजोम है। तो ये ट्राइजोमी ऑफ ऑटोजोम है, जिसकी वजह से आपको पता है एबनॉर्मल इंडिविजुअल आता है। ये मेल फीमेल दोनों में हो सकता है, ठीक है। मुंह परमानेंटली खुला रहता है, पार्शली हमेशा, पीछे से फ्लैट राउंड हेड होता है। इनकी पाम क्रीज भी हम जैसे नहीं होती, नॉर्मल नहीं होती। इनकी हाइट परमानेंटली छोटी होती है। ये फिजिकली भी, साइकोलॉजिकली भी और सेक्सुअली भी अंडर डेवलप्ड रहते हैं। टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है बेटा, ये फीमेल्स में दिखता है। फीमेल्स में एक्स एक्स दो होना चाहिए था, दो सेक्स क्रोमोसोम होने चाहिए थे एक्स, एक देखो गायब है, मिसिंग है, मतलब यहाँ पर सिर्फ 45 क्रोमोसोम्स ही हैं, 46 नहीं है, ठीक है, क्योंकि सेक्स क्रोमोसोम अपने जोड़े में नहीं है। तो ऐसी फीमेल स्टेराइल होती है, रूडिमेंट्री ओवरीज होते हैं, गेमीट वगैरह नहीं बना पाती। यहाँ पर काउंट करोगे तो एक, एक एक्स्ट्रा है, तो यहाँ पर 46 के बजाय 47 होता है। यहाँ पे भी ये मेल्स में दिखता है बेटा, मेल्स में एक एक्स्ट्रा कॉपी एक्स का होता है। अगर यहाँ पर सिर्फ एक्स वाई होता तो मेल होता। अभी भी ये मेल देखने में तो मेल होगा क्योंकि बट इसके पास एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम है, तो इसके पास फीमेल लाइक कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। गायनेकोमेस्टिया देखने को मिलता है, बॉडी मेल की होगी बट कैरेक्टर्स फीमेल के, development of breast and all. तो यहाँ पर 44, 45, 46, 47, कितने क्रोमोसोम? 47। ये वाला मेल में भी दिख सकता है क्योंकि ऑटोसोम में प्रॉब्लम हुई है ना, तो ऑटोसोम मेल फीमेल किसी में भी हो सकते हैं, तो ये दोनों किसी में भी दिख सकते हैं ये वाले, बट ये फीमेल में होता है, ये मेल में होता है, ठीक है। यहाँ पर भी ट्राइजोमी, किसकी ट्राइजोमी है बेटा? सेक्स क्रोमोसोम की, क्योंकि सेक्स क्रोमोसोम दो कॉपी में होने चाहिए, यहाँ पर तीन कॉपी में है। यहाँ पर दो कॉपी में होने चाहिए, एक ही कॉपी में है, तो इसको क्या कहते हैं? Monosomy. So yes, that was all for this lecture बेटा। So we have tried our best to summarise in the best possible way, जो आपको क्विक रिवीजन के लिए काम आए। अगले लेक्चर में अगले, अ, चैप्टर के साथ मिलेंगे। होप आपके लिए यूज़फुल हो और आपको बताया ना क्विक रिवीजन के लिए है, डिटेल लेक्चर के लिए आपको क्या करना है, है ना। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। Bye bye and take care everyone. Bye bye everyone.